नमस्ते दोस्तों, आज हम शुरू करने वाले हैं अपनी सीरीज का नेक्स्ट लेक्चर, जो कि चैप्टर का नाम है space missions. space mission आपके पार्ट वन का आखिरी चैप्टर है, जिसके अंदर काफी इंटरेस्टिंग चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अंदर मार्स मिशन, मून मिशन और अलग-अलग कौन सी पूरी दुनिया में एजेंसीज है जो कि स्पेस रिसर्च में काम करती है, इन सब के बारे में काफी डिटेल में इस चैप्टर के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आपकी क्यूरियोसिटी को जगाने वाला चैप्टर है, इसलिए आपको ध्यान से कंप्लीट लेक्चर देखना है और एक ना एक चीज को समझना है, ताकि एग्जाम में आप इसके ऊपर आंसर्स लिख सको और आपकी क्यूरियोसिटी भी क्या रहे, चालू रहे। देखो यहां पर सबसे पहली बात, अर्थ जो है यहां पर राइज हो रही है। देखो ये जो तस्वीर है काफी हिस्टोरिकल तस्वीर मानी जाती है, because यहां पर जस्ट सेकेंड, because यहां पर सबसे पहले मतलब मून के सरफेस से अर्थ की तस्वीर ली गई है, है ना। और इस तस्वीर को क्या बोला गया है बेटा, rising earth on the moon. क्या बोला गया है इसको, rising earth on the moon, है ना। जैसे धरती के ऊपर चांद उगता है, धरती के ऊपर सूरज उगता है, वैसे ही चांद के ऊपर धरती यानी कि अर्थ जो है उगती है। बात समझ में आ गई आपको बेटा। यहां पर कुछ, अ, रॉकेट लॉन्चिंग वगैरह है और ये सबसे पहली तस्वीर है जो कि इंसान ने सबसे पहला स्टेप इस चांद के सरफेस के ऊपर रखा है। तो उसके जो निशान है, है ना, उनके शूज के जो यहाँ पर निशान आपको दिख रहे हैं, वो निशान अभी तक चांद के सरफेस के ऊपर मौजूद है, है ना, क्योंकि अर्थ, अ, मून के सरफेस के ऊपर किसी भी तरीके की हवा मौजूद नहीं है और उसी वजह से अभी तक आपको वो निशान, उनके पैरों के निशान देखने को मिलते हैं। उसके साथ साथ इंडिया ने भी जो भी, अ, भेजे हैं मिशंस मून के सरफेस के ऊपर रिसेंटली, तो वहां पर वो एक्चुअली एज इट इज अभी वह-, वहां पर पड़ा हुआ है, ना तो वहां पर हवा है ना तो आंधियां है। इसलिए ये जो फर्स्ट स्टेप था जो कि लगभग सत्तर से अस्सी साल पहले इंसानों ने चांद के ऊपर कदम रखा था, वो अभी तक उसके निशान वहां पर देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो अब डिस्कस कर लेते हैं कि चैप्टर के अंदर कंटेंट हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। देखिए यहां पर सबसे पहले कंटेंट्स देखो, सबसे पहले हम देखेंगे कुछ स्पेस मिशंस, उसके बाद में आर्टिफिशियल सैटेलाइट जिसको हम मैन मेड मैन मेड सैटेलाइट्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? मैन मेड सैटेलाइट्स, ठीक है। उसके बाद classification of artificial satellites. Artificial satellites को हम किस तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं, जैसे कि अलग अलग तरीके के सैटेलाइट्स होते हैं जो कि आगे हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद में orbits of artificial satellites. Artificial satellites किस ऑर्बिट में घूमते हैं, जैसे कि अर्थ का नेचुरल सैटेलाइट कौन सा है बेटा? मून है। तो मून का एक स्पेसिफिक ऑर्बिट है, उसी ऑर्बिट में मून क्या करता है? रिवॉल्व करता है अर्थ के अराउंड। सो आर्टिफिशियल सैटेलाइट का भी एक स्पेसिफिक ऑर्बिट रहता है, उसी ऑर्बिट में वो क्या करते हैं बेटा? रिवॉल्व करते हैं। सो, यहाँ पर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स ये कौन से कौन से रहते हैं, है ना, किस तरीके से सैटेलाइट को लॉन्च किया जाता है। उसके बाद में space missions away from the earth, earth के बाहर जो स्पेस मिशंस हुए हैं यानी कि बहुत दूर, है ना, जैसे कि मार्स के ऊपर या फिर अभी रिसेंटली जो आदित्य एल वन है, इंडिया का space mission है, जो कि सूरज को ऑब्जर्व, नजदीक से ऑब्जर्व करने के लिए एक लैग्रांज पॉइंट के ऊपर उसको सेट किया गया है, ठीक है। लैग्रांज पॉइंट क्या होता है बेटा? दोनों जो मतलब एक प्लैनेट है अर्थ और दूसरा सन है, तो सन की ग्रेविटी और अर्थ की ग्रेविटी जहां पे बैलेंस आउट करती है उस पॉइंट के ऊपर उसको रखा गया है, ठीक है। So I will just reduce the brightness of this. Okay okay, I think now it is more comfortable for you. देखो moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं। ओके, सो यहां पर कुछ सवाल आपसे पूछे गए हैं। क्या सवाल है बेटा? देखो सबसे पहला सवाल है what is the difference between space and sky, है ना, काफी इंटरेस्टिंग है, क्यूरियोसिटी को जगाने वाला सवाल है। स्पेस एंड स्काई के अंदर क्या डिफरेंस होता है, है ना। स्पेस यानी कि वो जगह है, है ना, मतलब किसी भी चीज के बीच में, अगर मेरे ये दो हाथ है, है ना, दो पाम है, तो ये बीच में जो जगह है इसको हम स्पेस बोल सकते हैं बेटा, है ना। स्पेस ऐसा नहीं कि धरती से बहुत दूर है तो उसी को ही स्पेस बोला जाएगा, है ना। एवरीथिंग जहां पर भी गैप है, जहां पर भी जगह है, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा? स्पेस बोलते हैं। स्काई क्या है? स्काई क्या है? ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है। क्या है? मतलब ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स हम इसको बोल सकते हैं, बिकॉज स्काई यानी कि क्या है कि जितना प्लैनेट्स, जितने स्टार्स हमें दिखते हैं, है ना, वो एक पर्टिकुलर जो पोर्शन है उसको हम स्काई बोल सकते हैं। So what are different objects in the solar system? Solar system के अंदर कौन से कौन से अलग अलग ऑब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे कि एस्टेरॉइड्स है, कॉमेट्स है, प्लैनेट्स है, है ना, और उसके बाद में कुछ ब्लैक होल्स भी है, है ना। तो अलग अलग चीजें यहाँ पर हमें देखने को मिलती है, है ना। एस्टेरॉइड्स, उसके बाद में कॉमेट्स, है ना, तो अलग अलग चीजें जैसे कि प्लैनेट्स, स्टार, है ना, सन भी क्या है बेटा, एक स्टार है, ठीक है। यहाँ पर कुछ ब्लैक होल्स, ठीक है, बात क्लियर है बेटा, यस और no? Okay, so what is meant by a satellite? Satellite क्या है? सैटेलाइट एक ऐसी चीज़ है, अगर हम आर्टिफिशियल सैटेलाइट की बात करें तो सैटेलाइट एक ऐसी चीज़ है जो कि हमें डेटा प्रोवाइड करती है और उस डेटा की मदद से हम बहुत सारे काम, जैसे कि वेदर प्रेडिक्शन करना है, कोई नेचुरल डिजास्टर आने वाला है, तो ऐसे बहुत सारे काम कर सकते हैं। सो, यहाँ पर how many natural satellite does the earth have? Earth के पास कितना नेचुरल सैटेलाइट है बेटा? सिर्फ एक है, जिसका नाम है मून, है ना, ओनली वन, दैट इज क्या है बेटा? वो मून है। क्या है? मून है। ठीक है, now moving to the next slide, next slide की तरफ बढ़ते हैं। Okay, just second, okay, so moving to the next slide. देखो यहां पर क्या है बेटा, स्पेस मिशंस है, है ना, one by one step by step यहां पर दिया गया है कि अलग-अलग, अ, साल में हमने कौन से कौन से माइलस्टोन्स को अचीव किया है, अ, स्पेस एक्सप्लोरेशन के अंदर। ठीक है, तो सबसे पहली चीज है टेक्नोलॉजिकल माइलस्टोन्स, जैसे कि twentieth century advancement facilitate space travel, है ना, ट्वेंटिथ सेंचुरी में जो एडवांसमेंट हुआ है उसकी वजह से स्पेस ट्रैवल करना पॉसिबल हो पाया है। ठीक है, उसके बाद में development of spacecraft technology made journeys possible. Spacecraft technologies की डेवलपमेंट की वजह से बहुत दूर तक जाकर अर्थ को ऑब्जर्व करना पॉसिबल हुआ है, है ना। नासा के भी जो लैब्स है, ठीक है, वो अभी मौजूद है, जो कि एक स्पेसक्राफ्ट के अंदर लगभग, अ, तीन चार महीने छः महीने वो एस्ट्रोनॉट्स वहाँ पर रहते हैं, अलग-अलग रिसर्चेस कैरी आउट करते हैं और उसके बा-, कुछ समय बाद वापस धरती के ऊपर आते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर सैटेलाइट्स फॉर रिसर्च, है ना, जैसे कि लगभग thousand artificial satellites deployed for research and practical applications. देखो लगभग हजार से भी ज़्यादा आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स, अ, भेजे गए हैं, जिसकी वजह से अलग-अलग एप्लीकेशंस हम कर पाते हैं धरती के ऊपर बैठकर। अभी हजार तो काफ़ी कम नंबर है। इलॉन मस्क, अ, जो स्टारलिंक का प्रोजेक्ट उसका अभी पाइपलाइन में है, जो कि, अ, यूएस में उसका मतलब, अ, एक, अ, इनिशियल स्टेज, स्टेज जो है वो शुरू हो चुकी है, लेकिन अभी भारत में आना उसको बाकी है। तो वो स्टारलिंक भी क्या है, वो थाउजेंड्स ऑफ सैटेलाइट्स वो भेजेगा और उन सैटेलाइट्स की मदद से आपको घर पे इंटरनेट मिलेगा, है ना। अभी जिस तरीके से आपकी डिश टीवी काम करती है ना, जो कि आपको चैनल्स दिखाती है, है ना, डिश की मदद से, उसी तरीके से आपको एक एंटीना लगाना पड़ेगा घर पे और वो स्टार, अ, मतलब वो जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट उसने भेजा है उसके साथ वो कम्युनिकेट करके आपको इंटरनेट का एक्सेस प्रोवाइड करेगा, है ना। मतलब अभी घर पे जो हम ब्रॉडबैंड लगाते हैं जो कि ऑप्टिकल फाइबर से कनेक्ट होके हमारे घर तक आता है, लेकिन उस ऑप्टिकल फाइबर की अब ज़रूरत ही नहीं पड़ने वाली है आने वाले दस, पाँच दस साल के अंदर, है ना। तो स्टारलिंक जल्द ही इंडिया में आ सकता है, पायलट प्रोजेक्ट के रूप में वो शुरू हो सकता है, ठीक है। सो ये भी कुछ टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट थी जो कि आपको अपडेटेड इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए, जो कि आपके बुक में नहीं रहती है। सो Space mission categories, space mission categories क्या क्या है बेटा? Two main types, satellite deployment for earth orbit and deep space exploration. देखो पहली कैटेगरी क्या है बेटा, सैटेलाइट को डिप्लॉय करना है अर्थ के ऑर्बिट में और स्पेस एक्सप्लोरेशन यहां पर किया जाता है। उसके बाद क्या है बेटा, ऑब्जेक्टिव्स इंक्लूड, क्या क्या इंक्लूड रहता है यहाँ पर? सबसे पहले अर्थ को ऑब्जर्व करना है, उसके बाद में सोलर सिस्टम के अंदर जो अलग-अलग चीजें हैं जैसे कि प्लैनेट, स्टार्स, एस्टेरॉइड्स, कॉमेट्स, इनको ऑब्जर्व करना है। उसके साथ साथ एंड पोटेंशियल इंटरस्टेलर मिशंस, उसके साथ साथ कुछ इंटरस्टेलर मिशंस भी आपको, अ, मतलब, अ, वो, अ, ऑब्जेक्टिव में आता है, ठीक है। उसके बाद क्या है बेटा, ग्लोबल इंपैक्ट, है ना, पूरी दुनिया पे इसका क्या असर होता है, है ना। जैसे कि अभी रिसेंटली चंद्रयान थ्री, अ, इंडिया ने भेजा तो उसका पूरे दुनिया के ऊपर क्या असर हुआ। चंद्रयान थ्री भेजने की वजह से जो जो रिसर्च हमने की है वो रिसर्च की मदद से बाकी देश, है ना, पूरी दुनिया उसके ऊपर अध्ययन करके और भी ज्यादा मून के बारे में जान सकती है, ठीक है। So space missions contribute to a global scientific and technological progress. Space mission जो है वो ग्लोबल पूरी तरह दुनिया में साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती है, क्योंकि हमें अलग-अलग चीज़ें, अलग-अलग डायमेंशंस हर बार पता चलते हैं जब भी हम स्पेस एक्सप्लोरेशन के लिए किसी सैटेलाइट को डिप्लॉय करते हैं तब। आ गई बात समझ में? अब देखो यहाँ पर अब और एक चीज़ बता देता हूं मैं कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि चंद्रयान थ्री का क्या फ़ायदा है, है ना। लगभग, अ, छह सौ सात सौ करोड़ हमने उसमें लगा दिए, मतलब इतना कम बजट था कि उससे ज़्यादा पैसों में तो हॉलीवुड की स्पेस पे, अ, अ, स्पेस पे कंसेप्ट बेस्ड एक मूवी बनती है, है ना। मतलब मूवी के पैसों में हमने चंद्रयान को चांद पर भेज दिया, है ना। इतना कम बजट किसी भी स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का नहीं रहता है, लेकिन फिर भी काफ़ी इफिशिएंट तरीके से हमने चांद के ऊपर उसको स-, सेफली लैंड किया है। तो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि इसका मकसद क्या है, है ना, इसका फ़ायदा क्या है। छह सौ करोड़ अगर गरीबों में बांट देते तो एक सौ, अ, कितनी आबादी है इंडिया की, एक सौ पच्चीस करोड़ है, तो हर एक को छः छः लाख रुपए मिल जाते हैं। लेकिन, अ, ऐसा नहीं है, बिकॉज चंद्रयान थ्री के अंदर जो भी रिसर्चेस साइंटिस्ट ने कैरी आउट की है लगभग दस से बारह दिन, चौदह दिन, तो उस रिसर्च में एग्जिस्टिंग जो रिसर्च थी उसको वो प्रूव करने के लिए थी, और उसके साथ साथ कुछ नए रिसर्चेस भी वहाँ पर किए गए, जैसे कि ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड का वहाँ पे क्वांटिटी देखने को मिला है, ठीक है। सो ये अल्टीमेटली फ्यूचर में आने वाले तीस, पैंतीस, पचास साल में हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट पहुंचा सकता है, ठीक है, क्योंकि अब चांद की जो एस्केप वेलोसिटी है वो काफ़ी कम है, अर्थ की एस्केप वेलोसिटी काफ़ी ज़्यादा है, है ना, इसलिए अर्थ के ऑर्बिट से बाहर जाने के लिए काफ़ी ज़्यादा एनर्जी लगती है। लेकिन चांद में से चांद को बेस बनाकर अगर हम किसी space mission को लॉन्च करते हैं तो डेफिनेटली कम एनर्जी में हम उसको हमारे पॉइंट तक, हमारे गोल तक लेकर जा सकते हैं, वो भी काफ़ी इफिशिएंट एंड इकोनॉमिकल तरीके से, है ना। तो चांद पर रिसर्च करने का यही एक रीज़न है कि आगे चलकर हम चांद को, मून को बेस बनाकर वहां से स्पेस एक्सप्लोरेशन कर सके, है ना। और ये ऑब्जेक्टिव दुनिया में लगभग स्पेस से के रिलेटेड काम करने वाले सब, सभी कंट्रीज का है। जैसे कि जापान ने अभी रिसेंटली एक चंद्रयान को, आ, उनके लॉन्च किया है, उनका space mission का नाम जो है वो अलग है, चंद्रयान नहीं है, लेकिन मून के ऊपर वो भी सेफली लैंड किए हैं। और जापान की जो संस्था है जो कि स्पेस के रिलेटेड काम करती है उसको जैक्सा बोला जाता है, है ना। क्या बोला जाता है बेटा? जैक्सा, ठीक है। इंडिया की क्या है? इसरो है, है ना, इसरो। अब ये जाक्सा का लॉन्ग फॉर्म क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। बात क्लियर है। सो, ऐसे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट दिन प्रतिदिन हमारे पूरी दुनिया में चलते रहते हैं, होते रहते हैं और अल्टीमेटली पूरी दुनिया को उसका फायदा होता है, ठीक है। So moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं बेटा। ओके, सो जस्ट सेकंड, देखो, ओके, देखो यहाँ पर डू you know, यहाँ पर कुछ फैक्ट्स दिए गए हैं जो कि आपको पता होने जरूरी है। सबसे पहला है यूरी गैगरिन फ्रॉम यूएसएसआर, है ना, यूएसएसआर, ठीक है, अभी यूएसए बोलते हैं हम उसको, ठीक है। So the first person to go into the space in 1961, space में जाने वाला 1961 में पहला पर्सन था यूएसएसआर की आ, अंदर, सो जिसको हम यूरी गैगरिन के नाम से जानते हैं। उसके बाद में मून वॉकर, है ना, Neil Armstrong an American was the first to step on the moon in 1969, है ना, लगभग उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी नाइन में, है ना, लगभग 70 साल पहले यूरी गैगरिन जो है वो आ, एक पहला आदमी है, सॉरी नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो है वो पहला आदमी है जिसने चांद के ऊपर सबसे पहले स्टेप रखा है, है ना, और आज भी उसके पैरों के निशान वहां पर मौजूद है, ठीक है। उसके बाद इंडिया की पारी आती है लगभग उन्नीस सौ चौरासी में, क्योंकि आज़ादी के बाद हमारा देश इतना ज़्यादा सक्षम नहीं था कि स्पेस के रिलेटेड कुछ एक्सप्लोरेशन कर सके। हालांकि अब काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड है, है ना। दुनिया के पांच जो स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है उनमें इसरो का नाम आता है, और वो भी काफ़ी कम बजट में सब चीज़ों को सब, एक सेफली वो करता है। सो, इसके अंदर राकेश शर्मा जो है ये सबसे पहले इंसान बन जाते हैं इंडियन ओरिजिन से, इंडिया से बिलोंग करने वाले, जो कि 1984 में सबसे पहले रशियन स्पेसक्राफ्ट का इस्तेमाल करके स्पेस में पहुंचे थे, ठीक है, तो यहाँ से हमारी जर्नी शुरू होती है। ठीक है, हालाँकि तब भी आ, हमारा स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन था, इसरो था, लेकिन वो इतना ज़्यादा फला फूला नहीं था, है ना, वो डिपेंडेंट था किसी और यानी कि रशिया के स्पेस एजेंसी के ऊपर। ठीक है, सो यहाँ पर क्या है बेटा, इंडियन ओरिजिन स्पेस एक्सप्लोरर, जैसे कि इंडियन ओरिजिन से आने वाले, है ना, इंडियन सिटीजन नहीं, इंडियन ओरिजिन, यानी कि उनके कुछ दादा परदादा इंडिया से बिलोंग करते थे, बाद में वो जाके अमेरिका में सेटल हो गए। ऐसे इसमें दो तीन नाम आते हैं, जैसे कि कल्पना चावला एक है, उसके बाद में सुनीता विलियम्स हैं, ओरिजिनली फ्रॉम इंडिया, है ना, लेकिन उसके बाद अमेरिकन सिटीजन्स बन गए and took part in the NASA space mission, और इन्होंने भी नासा के space mission के अंदर हिस्सा लिया था। हालाँकि बाद में थोड़ा एक्सीडेंट वगैरह होने की वजह से वहां पर डिजास्टर हो गया, लेकिन इनका नाम हिस्ट्री में अभी भी दर्ज है। बात क्लियर है। उसके बाद moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं। देखो, हाँ, क्या लिखा है बेटा, can you recall which type of telescopes are orbiting around the earth, है ना, कौन से टेलीस्कोप जो है वो अर्थ के अराउंड ऑर्बिट करते हैं। उसके बाद why it is necessary to put them in the space, space में उनको रखना क्यों जरूरी है, बिकॉज स्पेस में जाने के बाद प्लैनेट्स को, अलग-अलग प्लैनेट्स को, अलग-अलग गैलेक्सीज को, ब्लैक होल्स को ऑब्जर्व करना आसान हो जाता है। इसलिए अब नासा का जो है वो हबल टेलीस्कोप है जिसने सबसे पहले ब्लैक होल की तस्वीर खींची थी। तो स्पेस, स्पेस में जाकर उसको ऑब्जर्व करना काफी आसान बन जाता है। उसके साथ साथ can you tell where does the signal in your cellphone come from, है ना, आपके पास जो स्मार्टफोन है, जो सेलफोन है, उसके अंदर सिग्नल कहाँ से आता है, बिकॉज यहाँ पर सेलफोन जो है वो आपके टावर से सबसे पहले क्या करता है बेटा, कनेक्ट करता है। किससे कनेक्ट करता है, आपकी नजदीकी जो टावर है उससे। उस नजदीकी टावर से जिससे आप बात कर रहे हो उसके नजदीकी टावर में वो क्या किया जाता है बेटा, कनेक्ट किया जाता है, और इसी से फिर सिग्नल भेजे जाते हैं सेलफोन टू को, यानी कि जिस दोस्त के साथ आप बात कर रहे हो उसको, है ना। ये ऐसी चीजें काम करती है। सो, उसके बाद where from does it come to mobile towers, उसके बाद where does the signal to your TV set come from. TV set को सिग्नल कहां से आते हैं बेटा, आपके घर के ऊपर जो आपने डिश, जो छाता लगा कर रखा है, वो छाता क्या करता है बेटा, ये जो डिश है, ये डिश क्या करता है, ऊपर जो सैटेलाइट है, है ना, ऊपर जो यहाँ पर सैटेलाइट घूम रहे हैं, इनसे सिग्नल को कैच करता है। अब इन सैटेलाइट को सिग्नल कहां से आता है बेटा, जो न्यूज चैनल है, क्या है बेटा, न्यूज चैनल, है ना। न्यूज चैनल के ऊपर एक बड़ा सा डिश लगा रहता है, ठीक है। वो क्या करता है बेटा, सिग्नल को ट्रांसमिट करता है, ठीक है, किसकी तरफ, सैटेलाइट की तरफ। और उसी सैटेलाइट से फिर आपके घर पे जो डिश लगा हुआ है उसको सिग्नल आते हैं और आप चैनल्स को देख पाते हो, ठीक है। सो ये इस तरीके से चीज़ें काम करती है, जो कि मैंने बहुत ही शॉर्ट में आपको बता दिया। हालांकि ये कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में काफ़ी ज़्यादा डीप कंसेप्ट है, जिसको एक्सप्लेन करने में लगभग 2 से 3 आवर्स लग जाएंगे। You may have seen photographs showing the position of monsoon clouds over the country in the newspaper. How are these images obtained? देखो, आपने देखा होगा कि आपको जब मौसम काफ़ी ख़राब होने वाला होता है तो पेपर में फ़ोटो आता है और वहाँ पर क्लाउड्स जो है वो अलग-अलग, मतलब किस जगह पे क्लाउड्स ज़्यादा है, किस जगह पे कम है, इससे हमें अंदाज़ा लग पाता है कि ये, आ, किस जगह पे बारिश हो सकती है। तो ये कहाँ से आता है बेटा, जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट है जिसको हम वेदर सैटेलाइट्स बोलते हैं, जो कि अर्थ के अराउंड घूम रहे हैं, वो अलग-अलग इमेजेस लेते हैं और उसका एनालिसिस करके हमें ये प्रेडिक्शन देते हैं कि किस जगह पे ज़्यादा बारिश होने के चांसेस है, किस जगह पे कम बारिश होने के चांसेस है। बात क्लियर है? सो तीनों चारों सवाल का जवाब आपको मिल चुका होगा, ठीक है। तो इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें आप रिसर्च करके, सर्च करके देख सकते हो, ठीक है। So moving to the next slide, next slide की तरफ बढ़ते हैं। देखो क्या है बेटा, need and importance of space missions, है ना, जरूरत क्या है, है ना। जैसे कि मैंने पहले ही आपको एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन फिर भी यहां पर और कुछ पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे कि space mission की जरूरत क्या है और उसका महत्व क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। सो यहां पर सबसे पहला पॉइंट क्या है बेटा, ग्लोबल कनेक्टिविटी, है ना। क्या है, ग्लोबल कनेक्टिविटी। अब स्पेस की वजह से पूरी दुनिया में हम इजीली एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर पाते हैं। उसके बाद क्या है बेटा, space missions transform the world into a global village. Space mission ने क्या कर दिया बेटा, पूरे दुनिया को एक ग्लोबल विलेज में ट्रांसफॉर्म कर दिया, बिकॉज पूरी दुनिया एक दूसरे से इतनी आसानी से कनेक्ट हो पा रही है because of the satellite, because of the internet, space missions. So वहां पर पूरी दुनिया एक गांव की तरह बन चुकी है। उसके बाद instant communication world wide connecting people within seconds. अब सैटेलाइट की मदद से, ऑप्टिकल फाइबर की मदद से, internet, wifi, cellular network, towers, space mission, कुछ मतलब सैटेलाइट वो space mission के अंदर ही आते हैं। इन सभी चीजों की वजह से यहाँ पर कनेक्टिविटी जो है, एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना जो है वो विद इन अ सेकेंड्स पॉसिबल हो पाया है, विद इन अ सेकेंड्स पॉसिबल हो पाया है। सो, उसके बाद नेक्स्ट क्या है बेटा, इंफॉर्मेशन एक्सेसिबिलिटी। इजीली हमें क्या मिलती है, इंफॉर्मेशन मिलती है। जैसे कि information about global events easily accessible from home.
दुनिया में क्या चल रहा है, पूरी दुनिया में क्या चल रहा है, ये सब चीजें इजीली घर बैठे हमें एक्सेसिबल है, हम पता कर सकते हैं। बहुत ज्यादा चीजें अभी फिलहाल इंटरनेट के ऊपर अवेलेबल है। तो बेसिकली space mission का कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के अंदर काफी इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है, इसको आपको समझना है। The internet plays a vital role, internet vital role, important role play करता है, providing information at our finger tips. हमारे उंगलियों के ऊपर तुरंत, है ना, एक उंगली, उंगली घुमाई, थोड़ा सा टाइप किया या फिर, अ, वो जो वॉइस है उससे अगर कोई सर्च किया तो तुरंत वहां पे आंसर और इंफॉर्मेशन हमें देखने को मिल जाती है। सो, उसके बाद क्या है बेटा, अर्ली वार्निंग सिस्टम। जैसे कि कोई डिजास्टर अगर होने वाला है तो उसके पहले, होने से पहले ही पूरी दुनिया को या फिर उस पर्टिकुलर रीजन को ऑलरेडी अलर्ट किया जा सके और उससे काफी ज्यादा लोगों की जान बचाई जा सकती है। So space missions enable advance alerts for natural calamities. Space mission की वजह से क्या होता है बेटा, एडवांस अलर्ट्स हमें देने को, अ, आसानी होती है जो भी नेचुरल डिजास्टर और कैलामिटीज होने वाली है उसके लिए। उसके बाद क्या है बेटा, quick precautions can be taken due to timely information, है ना। अगर समय पर, अगर हम समय रहते अगर हमको इंफॉर्मेशन मिल जाए तो उसके रिगार्डिंग क्विकली हम प्रिकॉशंस एक्शंस ले सकते हैं जो कि लोगों की जान बचाने में, डिजास्टर की इंपैक्ट को कम करने में हेल्पफुल साबित हो सकता है। बात क्लियर है? उसके बाद और कुछ पॉइंट को डिस्कस करें, just second, okay, in the next slide. देखो यहां पर क्या है बेटा, स्ट्रेटेजिक सर्विलेंस, ठीक है। स्ट्रेटेजिक सर्विलेंस यानी कि क्या है, देखो aerial surveillance, the satellites provide critical information during wars. देखो वॉर्स के दौरान जब वॉर लड़ाई चल रही होती है दोनों देशों के बीच में, तो उस दौरान जो है वहां पर हमें एरियल सर्वेलेंस करने में आसानी होती है, बिकॉज यहां पर क्रिटिकल इंफॉर्मेशन, दुश्मन के बारे में क्रिटिकल इंफॉर्मेशन हमें मिलती है। ओके, उसके बाद क्या है बेटा, enemy actions can be monitor for strategic advantage. देखो यहां पर दुश्मन की जो हरकतें हैं, है ना, सपोज हमारा पड़ोसी देश अगर कुछ कर रहा है तो उसकी हरकतें जो है उसको मॉनिटर करके उस एनिमी के ऊपर तुरंत इमीडिएट एक्शन लिया जाना पॉसिबल है because of the space mission and technology. So यहां पर रिसोर्स एक्सप्लोरेशन है, क्या लिखा हुआ है बेटा, रिसोर्स एक्सप्लोरेशन। देखो space technology aids exploration of fossil reserves and minerals on earth. देखो स्पेस टेक्नोलॉजी की वजह से हमारे अर्थ के ऊपर कहां कहां पर फॉसिल रिजर्व्स मौजूद है, कहां कहां पर, अ, मिनरल्स मौजूद है, इसका भी पता लगा पाना बहुत ही आसान बन चुका है। उसके बाद क्या है, unveils hidden resources crucial for development. Hidden resources को अनवील करके हमारे डेवलपमेंट में उसका बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। उसके बाद क्या है बेटा, नेशनल डेवलपमेंट। अगर space mission में तरक्की है तो देश की भी तरक्की होना तय है, ठीक है। So space technology is integral for national development. Space technology integral है हमारे पूरे देश की डेवलपमेंट करने के लिए। उसके बाद essential for various applications contributing to a nation's progress. दुनिया पूरे देश के प्रोग्रेस के लिए, तरक्की के लिए जो अलग-अलग चीजें रिक्वायरमेंट है, उन सभी चीजों में हम एप्लीकेशंस इसके काम में ले सकते हैं। किसके बेटा? स्पेस मिशंस के। बात क्लियर है, समझ में आ रहा है? यस और नो कमेंट सेक्शन में मुझे आप लिखकर बता सकते हो, है ना। तो काफी ज्यादा लेक्चर अभी क्वालिटी इंप्रूव हो चुकी है, इसलिए आप दोस्तों के साथ शेयर कीजिए लेक्चर को। काफी डिटेल में हर एक चीज हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। सो यहाँ पर क्या है बेटा, नेचुरल, देखो आर्टिफिशियल सैटेलाइट है ना, natural satellite, multiple satellites and artificial satellite, तीन चीजें यहाँ पर लिखी गई है, जो कि एग्जांपल मैंने आपको बताया था ना, सेलफोन से कैसे, अ, कनेक्ट होता है, तो वो भी यहाँ पर मौजूद है। देखो यहाँ पर नेचुरल सैटेलाइट्स जो है, यहाँ पर एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स ऑर्बिटिंग अर्थ और अदर प्लैनेट, है ना, जो नेचुरली एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स है जो कि अर्थ को ऑर्बिट कर रहे हैं या फिर किसी दूसरे प्लैनेट को ऑर्बिट कर रहे हैं, उनको हम नेचुरल सैटेलाइट बोलते हैं। And moon is earth's only natural satellite, और अर्थ का मून जो है वो एकलौता नेचुरल सैटेलाइट है, ठीक है। उसके बाद मल्टीपल सैटेलाइट्स, जैसे कि some planets in the solar system have more than one natural satellite. Solar system के अंदर कुछ प्लैनेट्स है जैसे कि सैटर्न है, इसको एक से ज्यादा नेचुरल सैटेलाइट्स मौजूद है, ठीक है। उसके बाद artificial satellites, manmade objects in the fixed orbits around earth और अदर प्लैनेट। आर्टिफिशियल सैटेलाइट किसको बोलेंगे बेटा? मैनमेड ऑब्जेक्ट्स है, हमने बनाए हुए ऑब्जेक्ट है जो कि अर्थ के अराउंड घूम रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं, उनको हम आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स बोलते हैं। Revolve in the predetermined paths for the various purposes. Artificial satellite के अलग-अलग पर्पजेस होते हैं, जैसे कि मिनरल्स का पता लगाना, वेदर का फोरकास्ट करना, नेचुरल डिजास्टर का पता लगाना, मैप्स जो है आपके जीपीएस उसको, अ, ऑर्गेनाइज करना। सो, यहाँ पर प्री डिटरमाइंड पाथ के अंदर है ना, पहले से ही साइंटिस्ट के द्वारा, रिसर्चर्स के द्वारा एक प्री डिटरमाइंड पाथ जो है वहां पर डिसाइड करके उसी पाथ में वो जो, अ, आर्टिफिशियल सैटेलाइट है वो घूमता रहता है और अर्थ के ऊपर डेटा भेजता रहता है, ठीक है। सो यहाँ पर एक इमेज देख लो आप किस तरीके से काम करती है चीजें। देखो यहाँ पर ये लड़का जो है ये सेल फोन से बात करने की कोशिश कर रहा है। सबसे पहले ये जो सिग्नल है उसके नजदीकी जो टावर है उसके पास जाएंगे, नजदीकी टावर से ये सिग्नल जाएंगे सैटेलाइट की तरफ, सैटेलाइट से ये सिग्नल जाएंगे बेटा उसके उस पर्सन के, यानी कि जिससे वो बात करना चाहता है उस पर्सन के नजदीकी टावर की तरफ, यानी कि इस ब-, इस लड़के का स्मार्टफोन या फिर सेलफोन, उसके बाद में उसका नजदीकी टावर, नजदीकी टावर से सैटेलाइट, सैटेलाइट से उस पर्सन का नजदीकी टावर जिससे वो बात करना चाहता है, और उस पर्सन के नजदीकी टावर से उसके स्मार्टफोन तक। ठीक है, बात क्लियर है। तो इस तरीके से ये कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो है वो काम करती है। यहां पर ये डिश है, है ना, जो कि सिग्नल्स को ट्रांसमिट कर रही है। किधर ट्रांसमिट कर रही है बेटा? सैटेलाइट की तरफ ट्रांसमिट कर रही है। इसीलिए यहां पर स्पेस मिशंस जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं किसी भी देश की तरक्की के लिए। और डेफिनेटली देश के डेवलपमेंट के लिए सबसे पहले कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का एडवांस होना, डेवलप्ड होना जरूरी है। बात क्लियर है? यस और नो? ओके, सो देखो यहां पर moving to the next slide, next slide की तरफ बढ़ते हैं। देखो यहां पर कुछ आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स है बेटा, ठीक है, क्या है? Artificial satellites. यहां पर फर्स्ट सैटेलाइट जो है वो सोवियत यूनियन, यानी कि जिसको हम आज रशिया के नाम से जानते हैं, उसके द्वारा लॉन्च किया गया था। Soviet Union launch the first satellite Sputnik. क्या नाम था बेटा उसका? स्पुतनिक। इन 1957 को उसने सबसे पहला सैटेलाइट लॉन्च किया था। कब? 1957 को, है ना, हमारे आजादी के 10 साल बाद। उसके बाद यहां पर सोलार पावर्ड ऑपरेशन है, उस किसका? आर्टिफिशियल सैटेलाइट का। जैसे कि satellite use solar energy with the panels like the wings on both sides. आपने देखा होगा कि कोई भी सैटेलाइट को मतलब इस तरीके का उसका स्ट्रक्चर रहता है और उसको ऐसे विंग्स रहते हैं, है ना, ऐसे विंग्स रहते हैं, आपने देखा होगा, ठीक है। ये जो विंग्स है, ये विंग्स हमें क्या दिखाते हैं बेटा? This is the solar panel. ये क्या है बेटा? सोलार पैनल है, है ना। यहां पर भी आपको ये विंग दिख रहा है, ये क्या है बेटा? सोलार पैनल है। क्या है? सोलार पैनल, ठीक है, बात क्लियर है। देखो यहां पर नेक्स्ट क्या है? कम्युनिकेशन टूल्स। क्या है बेटा? Communication tools. Instruments onboard help satellites send and receive signals to and from earth, है ना। देखो यहां पर जो मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया उस इमेज में हम देख रहे थे, तो ये सैटेलाइट क्या है बेटा? इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह काफी दूर अगर भेजना है तो उसको भेजने के लिए क्या करते हैं? मदद करते हैं। उसके बाद में डाइवर्स फंक्शन, जैसे कि satellite have a different tools based on what they are meant to do. देखो सैटेलाइट के ऊपर अलग-अलग टूल्स रहते हैं, जैसे कि वेदर सैटेलाइट के ऊपर अलग-अलग सेंसर्स रहते हैं, अलग-अलग इमेजिंग टेक्नोलॉजी रहती है। तो ये अलग-अलग फंक्शन के लिए अलग-अलग सैटेलाइट को काम में लिया जाता है। बात क्लियर है। उसके बाद सिग्नल कनेक्शंस, क्या है बेटा? सिग्नल कनेक्शंस। जैसे कि Signals go back and forth between earth, satellites, mobile towers and phones. Signal जो है वो बैक एंड फोर्थ जाता है अर्थ से, उसके बाद में earth, satellite, mobile towers and phones. जैसे कि मैंने आपको बताया, फोन से लेके नज़दीकी टावर, नज़दीकी टावर से लेके सैटेलाइट, सैटेलाइट से लेके उस पर्सन का नज़दीकी टावर, उस पर्सन के नज़दीकी टावर से सेलफोन। अब जब इधर से वो बात करेगा दूसरा पर्सन, तो फिर से उससे उसके नज़दीकी टावर, उसके नज़दीकी टावर से सैटेलाइट, सैटेलाइट से फिर से वो इस पर्सन के नज़दीकी टावर और इस पर्सन के नज़दीकी टावर से फिर उसका सेलफोन, है ना। इस तरीके से ये सभी चीजें क्या करती है, काम करती है। बात क्लियर है, समझ में आ गया? यस और नो? काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, काफी कंसंट्रेशन के साथ आपको देखना है। ओके, सो यहां पर देखो आर्टिफिशियल सैटेलाइट क्या है बेटा, आर्टिफिशियल सैटेलाइट। देखो यहां पर इनसैट है ना, I N S A T, INSAT, जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा, इंडियन नेशनल, क्या बोलते हैं, इंडियन नेशनल सैटेलाइट। क्या बोलते हैं बेटा, इंडियन नेशनल सैटेलाइट। देखो यहां पर जी सैट है, जिसको क्या बोला जाता है, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट। क्या बोला जाता है, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट। उसके बाद क्या है बेटा, यहां पर I R N S S है, जिसको हम Indian regional navigation satellite system बोलते हैं। क्या बोलते हैं, Indian regional navigation satellite system. ठीक है, अब ये कुछ लॉन्ग फॉर्म है, मतलब ये शॉर्ट फॉर्म दिए गए हैं और उसके कुछ लॉन्ग फॉर्म है, ये आपको याद रखने हैं। ठीक है, सो इसके लिए कोई ऑप्शन, जो आई आर एस क्या है बेटा, Indian remote sensing satellite. I R S क्या है, इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट। उसके बाद जी एस एल वी, जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ठीक है, ये क्या है, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है। ठीक है, उसके बाद क्या है बेटा, P S L V. P S L V क्या है, पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। क्या है, पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ठीक है, सो ये कुछ लॉन्ग फॉर्म्स है जो कि आपको याद रखने हैं। आ गई बात समझ में? सो इसको आप एक नोट डाउन कर सकते हो नोटबुक में, है ना। और इसको नोट डाउन करने का फायदा ये है कि आगे चलकर, है ना, अगर शॉर्ट फॉर्म कहीं पर आता है तो आपको दिक्कत फेस करनी नहीं पड़ेगी। ठीक है, सो बात क्लियर है। Moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं। देखो टाइप ऑफ सैटेलाइट क्या है बेटा, टाइप ऑफ सैटेलाइट। उसके बाद क्या लिखा है, फंक्शन ऑफ द सैटेलाइट, और उसके बाद क्या लिखा है, the names of Indian satellite series and their launch vehicles. ठीक है, अब देखा मैंने आपको बताया था ना इधर जो यहां पर, जस्ट अ सेकेंड, ठीक है, ठीक है, इधर मैंने आपको बताया था ना, हाँ ये जो है लॉन्ग फॉर्म, ये आपको याद रखना है ताकि इस चार्ट को पढ़ते वक्त आपको आसानी हो। ठीक है, उसके बाद देखो यहां पर सबसे पहली चीज क्या है बेटा, वेदर सैटेलाइट है, वेदर सैटेलाइट। देखो study and prediction of weather, ये क्या करता है बेटा, इसका फंक्शन क्या है, ये स्टडी करता है एंड प्रेडिक्शन करता है। किसका प्रेडिक्शन करता है, वेदर का प्रेडिक्शन करता है। उसके बाद क्या है बेटा, the names of Indian satellite series and their launch vehicle. देखो यहां पर इनसैट एंड जीसैट लॉन्चर जो है वहां पर इस्तेमाल किया जाता है और जीएसएलवी है। अब मैं लॉन्ग फॉर्म नहीं बताऊंगा, आप देख लो, ठीक है। उसके बाद क्या है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट। ठीक है, अब टाइप ऑफ सैटेलाइट पढ़ रहे हैं हम। सबसे पहला है वेदर सैटेलाइट, दूसरा है कम्युनिकेशन सैटेलाइट। देखो फंक्शन क्या है कम्युनिकेशन सैटेलाइट का, आसान है, पता है आपको। Establish communication between different locations in the world through use of specific waves, है ना। ये क्या करता है बेटा, वर्ल्ड के अंदर डिफरेंट लोकेशन पर कम्युनिकेशन को इस्टेब्लिश करने का काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद इनसैट एंड जी सैट लॉन्चर जो है कि जी एस एल वी जिसको हम बोला जाता है, सेम टाइप की सीरीज को हम इस्तेमाल करते हैं लॉन्च करने के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या है बेटा, ब्रॉडकास्ट सैटेलाइट। क्या है, ब्रॉडकास्ट सैटेलाइट, जैसे कि टेलीकास्टिंग ऑफ टेलीविजन प्रोग्राम्स, है ना, जिसको हम ब्रॉडकास्टिंग सैटेलाइट बोलते हैं, जो कि टेलीविजन प्रोग्राम्स आप देखते हो, टीवी शोज देखते हो, ये सब ब्रॉडकास्टिंग सैटेलाइट की वजह से पॉसिबल हो पाता है। उसके बाद क्या है बेटा, टेलीकास्टिंग ऑफ टेलीविजन प्रोग्राम्स, जैसे कि उसका फंक्शन है, और इनसैट एंड जीसैट लॉन्चर हम इस्तेमाल करते हैं, इसको हम जी एस एल वी जो है। उसके बाद नेविगेशनल सैटेलाइट, क्या है बेटा, नेविगेशनल सैटेलाइट, डेफिनेटली जो कि हमें मैप्स वगैरह जैसी चीजें देते हैं, डायरेक्शन जैसी चीजें हमें प्रोवाइड करते हैं। Fix the location of any place on the earth surface in terms of its very precise latitude and longitude. ये क्या करता है बेटा, हर जगह का एक एक लैटिट्यूड एंड एक लॉन्गिट्यूड रहता है, है ना। उस लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड के इंटरसेक्शन से हमें उस पर्टिकुलर जगह का एक्यूरेट लोकेशन पता चल पाता है। सो, ये काम कौन करता है बेटा, ये नेविगेशनल सैटेलाइट्स करते हैं। कौन करता है, नेविगेशनल सैटेलाइट्स। उसके बाद क्या है बेटा, I R N S, देखो यहां पर है ना, I R N S जो है Indian regional navigation satellite system यहां पर काम करता है। एंड लॉन्चर जो है वो पी एस एल वी है। पी एस एल वी यानी कि क्या है, पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। बात क्लियर है, यस और नो? ओके, सो उसके बाद नेक्स्ट क्या है बेटा, मिलिट्री सैटेलाइट। क्या है, मिलिट्री सैटेलाइट। देखो collect information for security aspects, ये क्या करता है, सिक्योरिटी के लिहाज से जो इंफॉर्मेशन जरूरी है उसको कलेक्ट करने का काम करता है। इसके बारे में काफी ज्यादा डिटेल्स यहाँ पर दी गई नहीं है बिकॉज ये बहुत ही क्रूशियल है। क्या है, क्रूशियल है सिक्योरिटी के लिए, है ना। इसके लिए बेटा सिक्योरिटी के लिए, ठीक है। उसके बाद earth observation satellite, earth observation क्या करता है बेटा वो, देखो स्टडी ऑफ फॉरेस्ट, है ना, कहाँ कहाँ पर डेंस फॉरेस्ट है, कहाँ कहाँ पर डिजर्ट्स है, कहाँ पर ओशियंस है, कहाँ पर रिवर्स है, उसके बाद पोलर आइस किधर है, अर्थ सरफेस को पूरा वो क्या करता है, स्कैन करता है, इमेजिंग करता है, है ना, वीडियो लेता है, और उसकी वजह से exploration of management of natural resources possible हो पाता है। ज-, ज-, जैसे कि जो भी नेचुरल रिसोर्सेस हमारे पास अवेलेबल है उसका और भी ज्यादा डीप में अध्ययन करना, और भी ज्यादा डीप में उसको एक्सप्लोर करना, और observation and guidance in case of natural calamities like the flood and earthquake. Flood and earthquake के अंदर भी नेचुरल कैलामिटीज के बारे में ऑब्जर्वेशन करना भी ये, अ, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट का काम है, है ना। इसके लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं बेटा, आईआरएस जो कि और PSLV polar satellite launch vehicle इस्तेमाल करते हैं। बात क्लियर है, यस और no? Okay, so moving to the next slide, next slide की तरफ बढ़ते हैं। देखो ऑर्बिट्स ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट क्या है बेटा, ऑर्बिट्स ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट। देखो यहां पर डाइवर्स ऑर्बिट यानी कि क्या, artificial satellites have a varied orbits based on their functions. Artificial satellites को क्या है, वैरिड ऑर्बिट है, अलग-अलग ऑर्बिट है डिपेंडिंग कि उसका फंक्शन क्या है। उसके बाद यहां पर ऑर्बिट प्रॉपर्टीज, जैसे कि ऑर्बिट कितने हाइट पर है, है ना, ऑर्बिट का शेप कैसा है, या, या वो सर्कुलर है या एलिप्टिकल है। उसके बाद and inclination vary based on mission needs, वो जो सैटेलाइट का जो इंक्लिनेशन है या फिर ऑर्बिट का जो इंक्लिनेशन है वो मिशन के जरूरत के अनुसार उसको बदला जाता है और उसको डिसाइड किया जाता है, ठीक है, बात क्लियर है। उसके बाद क्या है बेटा, सैटेलाइट लॉन्च। देखो satellites are placed using launchers reaching critical velocity for orbit. Satellite को क्या किसमें लग-, रखा जाता है बेटा, वो लॉन्चर्स में रखा जाता है ताकि वो क्रिटिकल वेलोसिटी तक क्या कर सके, पहुंच सके, है ना। क्रिटिकल वेलोसिटी के बारे में आपको सर्च करके देखना है, ठीक है। सो वेदर सैटेलाइट्स जैसे कि इनसैट एंड जीसैट, है ना, इनसैट एंड जीसैट जो है वो लॉन्च बाय जीएसएलवी, जीएसएलवी की मदद से उसको लॉन्च किया जाता है। जैसे कि, अ, स्टडी एंड प्रेडिक्ट वेदर, क्या करते हैं बेटा ये वेदर को स्टडी करते हैं और प्रेडिक्ट करते हैं। Communication satellite INSAT and GSAT launch by the GSLV establish global communication, ये क्या करते हैं, ग्लोबल कम्युनिकेशन को एस्टैब्लिश करने का काम करते हैं, ठीक है, बात क्लियर है। उसके बाद moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं। ऑर्बिट्स ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट, देखो यहां पर क्या है, और कुछ सैटेलाइट्स है जैसे कि broadcasting satellite INSAT GSLV launch by GSLV, telecast television programs जो कि चार्ट में ऑलरेडी हमने पढ़ा है। उसके बाद में नेविगेशनल है, मिलिट्री है एंड अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट है, ठीक है। सो Moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं। ऑर्बिट्स ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट के अंदर सैटेलाइट ऑर्बिट्स ओवरव्यू है ना, किस तरीके से वो ऑर्बिट करते हैं, घूमते हैं, उसका एक ओवरव्यू यहाँ पर दिया गया है। देखो, diverse orbits based on functions and mission requirement, है ना, रिक्वायरमेंट के अनुसार, फंक्शन के अनुसार अलग-अलग डाइवर्स ऑर्बिट्स हमें उनके देखने को मिलते हैं। उसके बाद factors include orbit height, shape and orientation relative to the equator. Equator के रिलेशन में उसकी हाइट कितनी है, उसका शेप कैसा है, सर्कुलर है, एलिप्टिकल है, उसका ओरिएंटेशन है, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन क्या है, इन सबको डिसाइड किया जाता है। ठीक है, उसके बाद क्या होता है बेटा, ऑर्बिट एडजस्टमेंट होता है। क्या होता है? ऑर्बिट एडजस्टमेंट। देखो, achieved through a satellite launcher for desired height, launcher propels satellite to intended orbit. देखो ये किस तरीके से एडजस्ट किया जाता है बेटा, सैटेलाइट लॉन्चर से एडजस्ट किया जाता है डिजायर हाइट तक। उसके बाद में क्या है बेटा, क्रिटिकल वेलोसिटी है, जिसको हम क्या बोलते हैं, वीसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, वीसी। देखो, essential for stable orbit establishment. Critical velocity की जरूरत क्यों है बेटा, कि एक स्टेबल ऑर्बिट हमें मिल सके और उसी ऑर्बिट के अराउंड क्या कर सके, वो घूम सके। कौन, आर्टिफिशियल सैटेलाइट। ठीक है, उसके बाद tangential velocity provided to the satellite. Satellite को टेंजेंशियल वेलोसिटी भी प्रोवाइड करनी पड़ती है ताकि वो घूम सके। ठीक है, आपने सेंट्रीपिटल फोर्स का कंसेप्ट ऑलरेडी ग्रेविटेशन नाम के चैप्टर में देखा हुआ है काफी डिटेल में। अगर उसमें दिक्कत आ रही है तो आप उस चैप्टर को जाके उसका मेरे ख्याल से फर्स्ट लेक्चर आप देखो, वहां पर आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। ठीक है, सो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या है बेटा, M V square upon R है। क्या है, M V square upon R. Acts on the satellite. किसके ऊपर एक्ट करता है वो, सैटेलाइट के ऊपर एक्ट करता है। Derives from gravitational and centripetal forces. ये क्या है, ग्रेविटेशनल एंड सेंट्रीपिटल फोर्सेस से क्या होता है, वो डिराइव होता है। सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला क्या है बेटा, M V square upon R. ठीक है, तो ये भी जरूरी है, ये सभी चीजों को बैलेंस आउट करके कोई, अ, एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो है वो सही तरीके से अर्थ को रिवॉल्व कर पाता है। ठीक है, देखो यहां पर क्या है बेटा, ये वीसी है, क्रिटिकल वेलोसिटी है। उसके बाद में ये सैटेलाइट का क्या है, ये ऑर्बिट है। उसके बाद I will just change the colour of pen, यहां पर ये क्या है बेटा, हाइट है। ठीक है, उसके बाद में यहां पर इस तरीके से ये एक्चुअली ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट है ना, आर्टिफिशियल है ना, आर्टिफिशियल सैटेलाइट। ठीक है, बात क्लियर है। कुछ इस तरीके का डायग्राम आपको याद रखना है। Moving to the next slide, next slide की तरफ बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर ऑर्बिट स्टेबिलिटी भी काफी इंपॉर्टेंट है, है ना, यानी कि क्या है ऑर्बिट स्टेबिलिटी, देखते हैं इसको भी। Critical velocity overcomes gravitational pull.
क्रिटिकल वेलोसिटी क्या करती है बेटा? ग्रेविटेशनल पुल को ओवरकम करने में सफल होती है। उसके बाद centripetal force maintain the satellite orbit stability. Centripetal force जो है, है ना, वो क्या करता है? सैटेलाइट ऑर्बिट स्टेबिलिटी को मेंटेन करने का काम करता है। उसके बाद क्या है बेटा? ऑर्बिट ओरिएंटेशन, है ना। ऑर्बिट ओरिएंटेशन का मतलब क्या है? डिटरमाइंड बाय मिशन रिक्वायरमेंट। ये कौन बताता है? मिशन की रिक्वायरमेंट बताती है कि ऑर्बिट का ओरिएंटेशन क्या होना चाहिए। ओरिएंटेशन चॉइसेस इंक्लूड पैरेलल और angle to the equator. Equator को या, या तो वो पैरेलल है या तो इक्वेटर को एक एंगल पे उसको सेट किया गया है, ठीक है। यहां पर क्या है बेटा? सैटेलाइट डाइवर्सिटी है, सैटेलाइट डाइवर्सिटी। देखो varied orbits for different applications, यहाँ पर अलग-अलग ऑर्बिट्स होते हैं। उसके बाद application such as communication, earth observation and scientific research lead to diverse orbit, है ना। एप्लीकेशन जैसे कि earth observation, communication, weather, broadcast, ये अलग-अलग एप्लीकेशन है, तो उसके ऑर्बिट भी जो है, उसके पाथ जो है रिवॉल्व करने के, ये भी क्या हो गए बेटा? अलग-अलग हो गए। आ गई बात समझ में, क्लियर है? Moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं। देखो यहां पर एक फॉर्मूला दिया है ऑर्बिट्स ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट के अंदर। The centri-, the centripetal force is provided by the gravity of the earth. Earth की ग्रेविटी क्या करती है बेटा? सेंट्रिपिटल फोर्स को प्रोवाइड करती है। Therefore centripetal force is equals to the gravitational force between the earth and satellite. इसका मतलब क्या है? Centripetal force is equals to क्या है? Gravitational force between the earth and the satellite. बात समझ में आ गई? सेंट्रिपिटल फोर्स को कौन प्रोवाइड करता है? अर्थ की ग्रेविटी प्रोवाइड करती है। इसका मतलब centripetal force is equals to क्या होगा बेटा? Gravitational force between the earth, है ना, अर्थ के बीच में और उस सैटेलाइट के बीच में क्या ग्रेविटेशनल फोर्स है वो होगा। बात क्लियर है? ओके, सो यहां पर देखो एक फॉर्मूला है M V square upon R plus H, है ना। आर क्या है इधर? R is radius of earth, है ना। रेडियस ऑफ अर्थ क्या है बेटा? 6.4 point four into ten raise to six metre, जिसको हम 6400 किलोमीटर भी बोल सकते हैं। यहां पर एच क्या है, है ना, यहां पर मैं फॉर्मूला लिख देता हूं, एक मिनट, यहां पर I will write the formula, है ना, जस्ट सेकेंड, ठीक है। देखो यहां पर मैं लिखता हूं एम वी, वी क्या है बेटा इधर? क्रिटिकल वेलोसिटी है, है ना, आर प्लस एच, ठीक है, equals to G capital M small M upon R plus H का स्क्वायर। अब आप पूछोगे सर ये क्या है, क्या लिखा है आपने, ठीक है, ये क्या है बेटा? M V square upon R क्या है? सेंट्रिपिटल फोर्स है। अब सेंट्रिपिटल फोर्स किसके इक्वल है? अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स के इक्वल है। अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला जो कि हम फर्स्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं वो क्या है? F is equals to, यानी कि earth gravitational force F is equals to capital G into capital M into small m upon the radius of earth. तो आपने बोल, आप बोलोगे सर यहाँ पे R plus H लिखा है, H क्या है बेटा? उस सैटेलाइट की हाइट भी हमको रेडियस ऑफ अर्थ के इसमें ही कैलकुलेट करनी पड़ेगी। सो R plus H का जब स्क्वायर बन जाता है तो ये ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला बन जाता है, ये सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला बन जाता है। दोनों फॉर्मूलाज को हम इक्वेट कर सकते हैं। सो R plus H क्या है? Radius of the orbit of the satellite. Satellite के ऑर्बिट का क्या है? रेडियस है, जिसको अर्थ का रेडियस प्लस अर्थ के सरफेस से उस सैटेलाइट तक का डिस्टेंस, उसको हम आर प्लस एच बोलते हैं, जिसको हम radius of the orbit of the satellite बोल सकते हैं। बात क्लियर है? मास ऑफ अर्थ क्या है बेटा? इधर six into ten raise to twenty four K G है। ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू क्या है? Six point six seven into ten raise to minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर। बात क्लियर है? यस और नो? अरे हाँ या ना कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ। ओके, सो यहां पर क्या है, ऑर्बिट्स ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स में कुछ पॉइंट्स और है, है ना। इस बात को आपको याद में रख, याद रखना है। ये जो चीज है ना, ये, ये दो, दो इक्वेशंस है ना, इसको याद रखना है। और इसके ऊपर एक रह गया, इधर हम v का यानी कि क्रिटिकल वेलोसिटी का भी फॉर्मूला यहां से डिराइव कर सकते हैं। इसको थोड़ी सी रीअरेंजमेंट करने के बाद हमारे पास एक फॉर्मूला आ जाता है capital G into capital M upon H, क्योंकि यहां पर एम एम जो है वो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। उसके अंदर R plus H, R plus H में से एक माइनस होके यहां पर सिर्फ क्या बचेगा, आर प्लस एच ही बचेगा। तो R plus H as it is, G constant as it is and mass of earth as it is, and ये हमें क्रिटिकल वेलोसिटी का फॉर्मूला मिल जाता है, है ना। अब इसका रूट लेना पड़ेगा, है ना। V C is equals to under root of capital G M upon R plus H, ठीक है। बात क्लियर है, समझ में आ रहा है, यस और नो? ओके, सो यहां पर कुछ और पॉइंट्स है। ऑर्बिट्स ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है बेटा? ऑर्बिट्स ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट। देखो, it can be seen that the critical velocity does not depend on the mass of the satellite. देखो, ऐसा ऑब्जर्व किया गया है कि सैटेलाइट के मास से उसका कोई संबंध नहीं है, बिकॉज यहां पर फॉर्मूला देखो ना आप, ठीक है, इस फॉर्मूला में कहीं आपको उस सैटेलाइट का, है ना, जो कि स्मॉल एम है, वो दिख रहा है क्या बेटा? नहीं दिख रहा। इसका मतलब ये मैटर नहीं करता कि उस सैटेलाइट का मास कितना है, ठीक है। उसके बाद देखो, as the height of the satellite's orbit from the earth surface increases, the critical velocity decreases. Earth surface से जितनी उसकी हाइट बढ़ेगी, है ना, किसकी, आर्टिफिशियल सैटेलाइट की, उतनी ज्यादा उसकी क्रिटिकल वेलोसिटी क्या होगी बेटा, डिक्रीज होगी। क्या होगी? डिक्रीज होगी। बात क्लियर है, यस और नो? ओके। उसके बाद depending on the height of the satellite's orbit, है ना, सैटेलाइट ऑर्बिट के हाइट के above the earth surface the satellite orbits are classified as below. उसको हम क्लासिफाई कर सकते हैं किस तरीके से, देखो यहां पर कुछ इस तरीके से हम उसको क्लासिफाई कर सकते हैं। देखो यहां पर हम देख रहे थे कि there are डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्बिट्स, जैसे कि फर्स्ट टाइप ऑफ ऑर्बिट होता है हाई अर्थ ऑर्बिट। कौन सा ऑर्बिट होता है बेटा? हाई अर्थ ऑर्बिट, ठीक है। So high earth orbit basically क्या है बेटा? जिसकी हाइट अर्थ के सरफेस से लगभग 35,780 किलोमीटर रहती है। कितनी रहती है? 35,780 किलोमीटर से ऊपर जिसकी हाइट है उसको हम हाई अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट बोलते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर एटीट्यूड जो है वो 35,700 किलोमीटर है। Classifies an orbit as a high earth orbit. Example, a satellite at 35,780 kilometer takes approximately 24 hours to complete one revolution, है ना। अर्थ को एक चक्कर लगाने के लिए लगभग 24 घंटे इस सैटेलाइट को लगते हैं, जो सैटेलाइट 35,780 किलोमीटर के ऊपर सिचुएटेड है। बात क्लियर है। उसके बाद जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट्स। जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट्स मतलब बेटा देखो, satellites in orbits parallel to the equator. जैसे जो सैटेलाइट के ऑर्बिट इक्वेटर को पैरेलल है उनको हम जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट्स बोलते हैं। Then rotation matches earth's making them appear stationary relative to the planet, है ना। प्लैनेट के रिलेशन में मतलब जिस तरीके से अर्थ घूम रहा है उसी तरीके से ये क्या करते हैं बेटा, अपने रोटेशन को मैनेज करते हैं। या फिर अगर हम ऐसा बोल सकते हैं कि अर्थ के कंपैरिजन में ये जो सैटेलाइट्स है ये खुद को स्टेबल स्टेशनरी रखते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है बेटा, स्टेशनरी अपीयरेंस, यानी कि क्या, geosynchronous satellite seem stationary from the earth perspective. अगर अर्थ से कोई उन सैटेलाइट्स को देख रहा है, वैसे तो इतने दूर देखना पॉसिबल नहीं है, लेकिन हम अज्यूम करते हैं कि हम देख सकते हैं, तो हमको लगेगा कि वो सैटेलाइट्स जो है वो एक ही जगह पर स्टेबल है, बिकॉज अर्थ की जो स्पीड है उसको वो मैच कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद resemble a stationary object when moving parallel with equal velocity, है ना। अर्थ के पैरेलल इक्वल वेलोसिटी के साथ ये क्या करते हैं बेटा, मूव करते हैं। बात क्लियर है। Moving to the next slide. देखो यहां पर और कुछ पॉइंट है, ऑब्जर्वेशनल एडवांटेजेस किसके बेटा, हाई अर्थ ऑर्बिट्स के। क्या है देखो, सबसे पहला point, ideal for continuous observation of specific portion of earth. Earth के किसी भी स्पेसिफिक पोर्शन में, स्पेसिफिक कंट्री, स्पेसिफिक जगह, उसके ऑब्जर्वेशन, कंटिन्यूअस ऑब्जर्वेशन के लिए ये हेल्पफुल माने जाते हैं। उसके बाद used in the meteorology and for transmitting signals, telephone, television, radio, है ना। ये किसके अंदर यूज किए जाते हैं बेटा, मेट्रियोलॉजी के अंदर इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि telephone, tele, television and radio signals, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या है, कंटिन्यूअस कवरेज। कंटिन्यूअस कवरेज का मतलब क्या है, due to stationary nature geosynchronous satellites provide uninterrupted coverage. ये क्या करते हैं बेटा, स्टेशनरी होने की वजह से उस पर्टिकुलर जगह पे उस पर्टिकुलर सैटेलाइट क्या करता है, एक continuous flow of network coverage देने की कोशिश करता है। उसके बाद valuable for applications requiring constant monitoring like weather forecasting and telecommunication. ये सैटेलाइट जो है वो कांस्टेंट वेदर फॉरकास्टिंग, उसके बाद में वेदर मॉनिटरिंग, उसके बाद में कम्युनिकेशन, ऐसी चीजों के लिए जरूरी है और ये उतनी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल भी करते हैं। बात क्लियर है। उसके बाद एप्लीकेशंस क्या है बेटा? Utilising for meteorological data collection, essential for signal transmission in telecommunication, television and radio broadcasting. इन सभी जगह पर इनका क्या होता है, इस्तेमाल होता है। ठीक है, so moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं। देखो यहां पर सेकेंड टाइप अपने पास आ जाता है, कौन सा है बेटा? मीडियम अर्थ ऑर्बिट, है ना। मीडियम अर्थ ऑर्बिट क्या है? लगभग height above the earth surface, earth के सरफेस से इनकी हाइट लगभग 2000 किलोमीटर के आसपास है। 2000 किलोमीटर से लेके three thou-, thirty five thousand seven hundred and eighty kilometre, है ना, क्योंकि 35,780 किलोमीटर के ऊपर जाने के बाद हमें हाई अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट्स देखने को मिलते हैं। सो इनके बीच में जो है उनको हम क्या बोलते हैं बेटा? मीडियम, मीडियम अर्थ ऑर्बिट। क्या बोलते हैं बेटा? मीडियम अर्थ ऑर्बिट बोलते हैं। ठीक है, बात क्लियर है। उसके बाद यहां पर एटीट्यूड लगभग 2000 से 35,780 किलोमीटर के बीच में होता है। उसके बाद जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स इनको बोला जाता है। पहले को हम क्या बोल रहे थे बेटा, देखिए स्लाइड को, पहले को क्या बोल रहे थे? जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट बोल रहे थे। ठीक है, अब इसको क्या बोल रहे हैं, देखो इसको क्या बोल रहे हैं, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट बोल रहे, बोल रहे किसको? मीडियम अर्थ ऑर्बिट को। ठीक है, so orbit above the equator, equator के अबव ये ऑर्बिट करते हैं। उसके बाद not suitable for polar region study due to fixed equatorial positioning, है ना। पोलर रीजन के, अ, स्टडी के लिए ये सूटेबल नहीं है बिकॉज ये इक्वेटर पे इनकी पोजीशनिंग क्या रहती है बेटा, फिक्स्ड रहती है। बात क्लियर है? ओके, सो देखो यहां पर polar orbit for polar study, इसके लिए क्या बनाए जाते हैं, फिर पोलर ऑर्बिट्स बनाए जाते हैं पोलर रीजन के स्टडी के लिए। देखो medium earth orbits use for a polar region study, ये पोलर रीजन के लिए स्टडी करने के लिए मीडियम अर्थ का, अ, मीडियम अर्थ ऑर्बिट का इस्तेमाल किया जाता है। Elliptical orbits allow coverage of polar areas, elliptical orbit जो है वो पोलर एरियाज का कवरेज जो है वो अलाउ करते हैं। बात क्लियर है? काफी थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स है, बहुत इजी है समझने में, है ना। थोड़ा सा आपको अच्छे से इसको पढ़ना है तो आपके दिमाग में ये फिट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद I will just reduce the brightness for you. Okay, ओके, कंफर्टेबल, ठीक है। देखो पोलर ऑर्बिट कैरेक्टरिस्टिक्स, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है बेटा ये ऑर्बिट के। देखो satellites in polar orbits complete one revolution in 2 to 24 hours, है ना। पोलर ऑर्बिट्स के अंदर जो सैटेलाइट है ये एक रिवॉल्यूशन को कंप्लीट करते हैं लगभग 2 घंटे से लेके 24 घंटे के बीच में, ठीक है। उसके बाद ideal for studying polar regions due to the varied coverage, polar region को हम स्टडी कर सकते हैं। Circular orbits for specific height, जैसे कि सम एमईओ है ना, medium earth orbit satellites in circular orbits at around 20,200 kilometre above earth. इस सर्कुलर ऑर्बिट्स में लगभग 20,200 किलोमीटर अर्थ के सरफेस के ऊपर ये क्या करते हैं, ऑर्बिट करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है बेटा, ग्लोबल पोजीशनिंग सैटेलाइट, जिसको हम क्या बोलते हैं, जीपीएस बोलते हैं ना, जिसका बहुत, बहुत बड़े क्वांटिटी में अब आजकल हम इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना, ग्लोबल पोजीशनिंग सैटेलाइट, ठीक है। Commonly found in such orbit, ऐसे ऑर्बिट्स में यानी कि, अ, मीडियम अर्थ ऑर्बिट में हमें जीपीएस के जो सैटेलाइट्स है, ग्लोबल पोजीशनिंग सैटेलाइट्स, ये देखने को मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद जीपीएस सैटेलाइट्स इन एमईओ, जैसे कि global positioning satellites crucial for navigation. GPS जो है, ग्लोबल पोजिशनिंग सैटेलाइट जो है, वो नेविगेशन के लिए काफी ज्यादा क्रूशियल है, है ना। इसलिए utilise medium earth orbits for optimal coverage and accuracy. इसलिए ये जीपीएस सैटेलाइट जो है, ग्लोबल पोजिशनिंग सैटेलाइट जो है, ये मीडियम अर्थ ऑर्बिट को यूटिलाइज करके हमें पूरा कवरेज एंड उसके साथ साथ एक्यूरेसी भी देने की कोशिश करते हैं। बात क्लियर है, समझ में आ रहा है, यस और no? Okay, moving to the next slide. देखो अब क्या है बेटा, लो अर्थ ऑर्बिट है, है ना, क्या है, लो अर्थ ऑर्बिट। देखो यहां पर satellites in low earth orbit, जैसे कि हम इसको शॉर्ट फॉर्म में एल ई ओ बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं बेटा, एल ई ओ, ठीक है। Orbit between 180 kilometre and 2000 kilometre above the earth. Earth के सरफेस के ऊपर लगभग 180 से लेके 2000 किलोमीटर के बीच में इनकी हाइट रहती है, ठीक है। उसके बाद LEO is commonly used for scientific experiment and atmospheric studies, है ना। उस पर्टिकुलर रीजन में कैसा एटमॉस्फेयर है, वेदर प्रेडिक्शन थोड़ा बहुत उससे कर सकते हैं। तो साइंटिफिक रिसर्च के लिए, एक्सपेरिमेंटल वर्क के लिए इन लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट को इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। उसके बाद satellites in LEO complete one revolution around earth in approximately 90 minutes. LEO के अंदर जो सैटेलाइट्स है एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करते हैं, है ना, लगभग 90 मिनट्स के अंदर। कितने मिनट्स के अंदर? 90 मिनट्स के अंदर, ठीक है। उसके बाद notable examples of LEO satellites include the International Space Station ISS.
इसके अंदर क्या है बेटा, ये LEO ऑर्बिट के अंदर है ना क्या रहता है बेटा, आईएसएस रहता है, जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बोलते हैं, जहां पर एस्ट्रोनॉट्स जाकर रहते हैं, ठीक है। So and the Hubble telescope, Hubble telescope भी इसी रेंज में हमें देखने को मिलता है। LEO is preferred for the for its proximity to the earth, enabling faster orbit and closer observation. LEO क्या है, क्लोजर, फास्ट ऑर्बिट भी करता है, क्लोज ऑब्जर्वेशन भी कर सकता है किसी पर्टिकुलर रीजन से। ओके, उसके बाद द आईएसएस, जैसे कि जिसको हम बोलते हैं international space station, a space station for international cooperation and Hubble, a renowned space telescope, both operate in low earth orbit, है ना। आईएसएस जो कि दुनिया में स्पेस के रिलेटेड रिसर्च करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसके साथ साथ जो हबल टेलीस्कोप है जिसने ब्लैक होल की तस्वीर खींची थी, जैसे कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, वो भी इस लो और लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर रहता है, ठीक है। LEO offers advantages for real time data collection, ये रियल टाइम डेटा कलेक्शन के लिए एडवांटेजेस ऑफर करता है। उसके साथ साथ communication due to the shorter orbital periods, है ना। These orbits play a crucial role in various space missions and scientific endeavours. ये जो ऑर्बिट है ये काफी important and crucial role play करते हैं अलग-अलग साइंटिफिक रिसर्चेस के अंदर, एक्सपेरिमेंट के अंदर और space mission के अंदर। बात क्लियर है बेटा, समझ में आ रहा है? ओके, यस और नो कमेंट सेक्शन में बताओ। काफी थ्योरेटिकल चीज है। देखो यहां पर एक्चुअल में कैसे रहते हैं, देखो ये क्या है बेटा, ये जो आपको दिख रहा है, what is this, this is MEO। क्या है ये, MEO है, ठीक है। ये भी जो आपको दिख रहा है, है ना, ये भी क्या है बेटा, MEO है, ठीक है। I will just change the colour of pen, ठीक है। अब देखो यहां पर ये जो दिख रहा है आपको, है ना, ये क्या है बेटा, what is this, LEO। क्या है, LEO, लो अर्थ ऑर्बिट। क्या है, लो अर्थ ऑर्बिट। और उसके बाद I will just change the colour of pen again, okay, I will pick this one. उसके बाद जो आपको ये दिख रहा है सबसे बड़ा, जो कि मैं ब्लू कलर से हाईलाइट करने की कोशिश कर रहा हूं, इसको क्या बोला जाता है बेटा, HEO बोला जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, high earth, high earth orbit. क्या बोलते हैं बेटा, हाई अर्थ ऑर्बिट बोलते हैं। बात क्लियर है, समझ में आ रहा है, है ना। ये विजुअलाइज करने के लिए यहां पर एक, अ, डायग्राम जो है ऑर्बिट का जो पाथ है वो यहां पर दिया गया है, ठीक है, इसको आप ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद डू you know में कुछ चीजें हम जान लेते हैं। A group of students from COEP college of engineering Pune, है ना, काफी फेमस कॉलेज है, made a small satellite and sent it to the space through ISRO in 2016। COEP college के इंजीनियरिंग के बच्चों ने एक छोटा सा सैटेलाइट बनाया और इसरो की मदद से 2016 में उस सैटेलाइट को स्पेस में लॉन्च किया, छोड़ा। ठीक है, the name of this satellite is Swayam. इसका नेम क्या था बेटा? स्वयं नाम था इस सैटेलाइट का। ठीक है, एंड इट्स वेट अराउंड लगभग एक किलो का वेट था। अभी वही प्लान चालू है कि कैसे छोटे-छोटे सैटेलाइट्स को भेजा जाए जो कि कम वजन के हो, है ना, और उसकी मदद से, है ना, मतलब कम वजन के वन, वन के जी, टू के जी के सैटेलाइट्स भेजकर, ऐसे हजारों सैटेलाइट्स भेजकर काफी अच्छा कम्युनिकेशन नेटवर्क को इस्टेब्लिश किया जाए, काफी अच्छा डेटा और साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स एंड रिसर्चेज किए जाए। ठीक है, उसके बाद it's orbiting earth at the height of 515 kilometre. Earth को ऑर्बिट कर रहा था वो लगभग 515 किलोमीटर के दायरे में। ठीक है, सो ये किसमें आता है बेटा? एल ई ओ में आता है। किसमें आता है? एल ई ओ में। ठीक है, उसके बाद the main objective of the satellite was to provide point to point messaging servicing services using a special method. इस सैटेलाइट का ऑब्जेक्टिव क्या था बेटा कि पॉइंट टू पॉइंट, है ना, एक स्पेशल मैसेजिंग सर्विस जो है, अभी जो हम मैसेजिंग सर्विस इस्तेमाल करते हैं व्हाट्सएप के अंदर, वो, आ, इंटरनेट की मदद से चलता है, है ना। आपके सेलफोन से जो टेक्स्ट मैसेज आप करते हो वो टावर्स की मदद से चलता है, लेकिन इन सैटेलाइट्स के इस्तेमाल करके पॉइंट टू पॉइंट एक मैसेजिंग सर्विस को इस्टेब्लिश करना इसका मकसद था। ठीक है, उसके बाद moving to the next slide, यहां पर कुछ सॉल्ड एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। ठीक है, सॉल्ड एग्जाम्पल्स क्या क्या है बेटा, देखो यहां पर suppose the orbit of satellite is exactly three thousand five, thirty-five thousand seven hundred and eighty kilometer above the earth surface, है ना, यानी कि क्या है बेटा, ये लगभग हाई अर्थ ऑर्बिट हम इसको बोल सकते हैं। Determine the tangential velocity of the satellite. हमें क्या डिटरमाइन करनी है बेटा, टेंजेंशियल वेलोसिटी डिटरमाइन करनी है। ठीक है, तो हमारे पास यहां पर जी जो है वो हमें पता है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट 6.67 into ten raised to minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर। उसके बाद में कैपिटल एम भी हमको पता है 6 into ten raised to twenty four KG for earth, है ना, मास ऑफ अर्थ। उसके बाद में रेडियस ऑफ अर्थ भी हमको पता है लगभग 6400 किलोमीटर, जिसको हम मीटर में कन्वर्ट करें तो 6.4 into ten raised to six metre आता है। ठीक है, उ-, उसके बाद हमें height of the satellite above the earth surface 35,780 kilometre ये भी पता है। ठीक है, सो यहां पर आर प्लस एच हमें लिखना पड़ेगा, जो कि हमारे पास वी का फॉर्मूला है, under root of capital G capital M, जो कि हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा है, आर प्लस एच। तो आर प्लस एच की जगह रेडियस ऑफ अर्थ भी होगा उसके अंदर 35,780 किलोमीटर, उसकी अर्थ के सरफेस से हाइट भी होगी। ठीक है, तो दोनों को मिला दे तो कितना आता है बेटा, वो लगभग फोर Forty two thousand one hundred and eighty into ten raise to three metre. ठीक है, बात क्लियर है। तो अब इस फॉर्मूला के अंदर अब सभी चीजें अगर हम पुट कर दे तो हमें इसका आंसर मिलने में आसानी हो सकती है। ठीक है, देखो यहां पर ही लिखता हूं मैं, v is equals to under root of, देखो देखो g की वैल्यू क्या है बेटा, 6.67 into ten raise to minus eleven. ठीक है, उसके बाद मास ऑफ अर्थ क्या है बेटा बताओ, मास ऑफ अर्थ इज लगभग six into ten raise to twenty four K G, six into ten raise to twenty four K G. ठीक है, उसके बाद यहां पर R plus H की वैल्यू हमने क्या निकाली है, four two one eight zero into ten raise to three. ठीक है, काफी आसान बन गया है, इधर लिखता हूं मैं। ठीक है, अब यहां में, यहां पर, अ, इधर 24 में से जब 11 निकल जाएंगे, है ना, 24 में से 10 गए, 14 और एक गया, यानी कि 13 बच जाएंगे। यहां पर, यहां पर मैं ऐसे लिखता हूं 6.67 into ten raise to thirteen upon four two one eight zero, है ना, multiplied by ten raise to minus three. ठीक है, मैंने क्या कर दिया बेटा, सिर्फ ये टेन रेस टू थ्री को ऊपर भेज दिया, कितना हो गया वो ten raise to minus three हो गया। ठीक है, तो यहां पर कितने बचेंगे अब, v is equals to under root of six point six seven into ten raise to ten, है ना, upon four two one eight zero. बात क्लियर है, यस और नो? अब इसका पॉइंट हटा लेते हैं, है ना, क्या लिखा है हमने, v is equals to, v is equals to six point six seven under root of, है ना, six point six seven into ten raise to ten, ठीक है, अपॉन कितने हैं बेटा, four two one eight zero, है ना, four two one eight zero, four two one eight zero. ठीक है, अब क्या करते हैं, इसका पॉइंट जो है वो हटा देते हैं। ठीक है, इसका पॉइंट हटाने के लिए हम यहाँ पर नीचे दो जीरो दे सकते हैं, six sixty seven multiplied by ten raise to ten upon four two one eight zero into ten raise to two. बात क्लियर है बेटा, समझ में आ रहा है, यस और नो? हाँ, क्योंकि दो पॉइंट को हमने हटाया है, इधर टेन रेस टू टू लिखना पड़ेगा। तो हम यहां पर ऐसे भी लिख सकते हैं, six point six seven into ten raise to ten upon four two one eight into ten raise to three. ठीक है, अब फिर से ये जीरो मैंने इधर एडजस्ट कर दिया। ठीक है, अब इधर से ये कैंसिल हो जाएंगे लगभग, सॉरी ये पॉइंट नहीं चाहिए था इधर, जस्ट सेकेंड, ओके, है ना। ये पॉइंट इधर नहीं चाहिए था, ओके। हाँ, देखो इधर 667 into ten raise to ten into four two one eight into ten raise to three. अब ये टेन रेस टू थ्री और ये ऊपर के तीन कैंसिल हो जाएंगे, कितने बचेंगे बेटा अपने पास, 667 into ten raise to seven upon four two one eight. बात क्लियर है क्या? काफी आसान मैंने कर दिया है आपके लिए, ठीक है, काफी आसान है। अब इस वाले स्टेप को आपको सॉल्व करना है, है ना, कैलकुलेट करके कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है। बात क्लियर है, समझ में आ रहा है, यस और नो? ओके, तो इस पर्टिकुलर पोर्शन को सॉल्व करो, है ना, इसको इसके मल्टीप्लाई कर दो, उसके बाद में इसका तो टोटल जो रूट आता है वो आपको लिखना है और वही आपका क्या होगा बेटा, आंसर होगा, वही आपका क्या होगा, आंसर होगा। और यूनिट क्या लिखेंगे बेटा, वेलोसिटी का यूनिट है मीटर पर सेकेंड, है ना। कुछ कैलकुलेशन आपको आपके मन से भी करते आनी चाहिए, क्योंकि मैंने बहुत आसान आपके लिए अभी स्टेप बाय स्टेप कर लिया है। अगर आपका, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। Okay, you can take the screenshot. Okay done. So इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है, डन, ले लिया, ओके। और हमने क्रिटिकल वेलोसिटी फाइंड आउट की थी जिसका आंसर जो है वो लगभग 3.08 किलोमीटर पर सेकेंड आया था, ठीक है। सो इसी कैलकुलेशन के हिसाब से हम क्या करेंगे बेटा, इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अब देखो यहां पर in the previous example how much time the satellite will take to complete one revolution around the earth. हमको क्या पूछा है बेटा, टी पूछा है, यानी कि कितना टाइम उसको लगेगा उस सैटेलाइट को अर्थ का एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने के लिए। सो यहां पर गिवन क्या है बेटा, हाइट ऑफ सैटेलाइट हमें पता है एग्जैक्टली 35,780 किलोमीटर है। उसके बाद में वेलोसिटी ऑफ सैटेलाइट क्या है बेटा, हमने जो निकाली है वो 3.08 किलोमीटर पर सेकेंड है। उसके बाद suppose the satellite takes T second to complete one revolution around the earth. हमको ये अज्यूम करना है कि सैटेलाइट टी सेकेंड्स ले रहा है अर्थ के अराउंड एक रिवॉल्यूशन को कंप्लीट करने के लिए। So the distance travelled during this one revolution is equal to the circumference of the circular orbit. तो इस वन रिवॉल्यूशन में जितना डिस्टेंस सैटेलाइट ट्रैवल करेगा वो डेफिनेटली किस, किसके इक्वल होगा बेटा, सरकमफरेंस के इक्वल होगा, है ना। मतलब एक्चुअली हम इसको सर्कुलर ऑर्बिट मान रहे हैं, क्या मान रहे हैं बेटा, सर्कुलर ऑर्बिट। और सरकमफरेंस ऑफ द सर्कल क्या होता है बेटा, 2 पाई आर. क्या होता है, 2 पाई आर. बात क्लियर है। सो This thus the time required for one complete revolution can be obtained as follows. तो इसके लिए ये फॉर्मूला जो है मैं आपको समझा दूंगा, इसका आंसर और कैलकुलेशन आपको खुद नोटबुक और पेन लेकर यहाँ पर करना है लेक्चर देखते वक्त, है ना। तो यहाँ पर वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है बेटा, वैसे तो डिस्प्लेसमेंट बोला जाता है, लेकिन इस कंडीशन में हम डिस्टेंस भी बोल सकते हैं। डिस्प्लेसमेंट अपॉन क्या है बेटा, टाइम है, ठीक है। अब डिस्प्लेसमेंट टोटल कितना होने वाला है अपना, टू पाई आर होने वाला है, ठीक है, यानी कि circumference of the circle upon time जो है वो टी है। बात क्लियर है। सो, यहां पर हम टी की वैल्यू निकाल सकते हैं, कैसे, टी को इधर भेज देते हैं, therefore T is equals to two pi R upon V, velocity नीचे टी ऊपर। बात क्लियर है। अब यहां पर आर की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं बेटा, जो कि हमने कल लिखा था, देखो भला, हाँ, आर की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, आर प्लस एच लिख सकते हैं, ठीक है। So here is I can write R is equals to R plus H, ये कैपिटल आर है। उसके बाद हमारे पास एक फाइनल फॉर्मूला बन के निकल के आता है। देखो ये फाइनल फॉर्मूला जो है वो T is equals to, T is equals to two pi in the bracket, in the bracket R plus H upon V, है ना। क्या फॉर्मूला निकल के आता है बेटा अपने पास, T is equals to R plus H upon V। इसको मैं बॉक्स कर देता हूं कुछ इस तरीके से, ठीक है। हाँ, अब इस फॉर्मूला के अंदर आपको क्या करनी है बेटा, सिर्फ वैल्यूज को पुट करना है और इसका आंसर आपको लिखना है, कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है। जो भी आंसर आएगा आपको कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है, ठीक है। यहाँ पर कुछ फॉर्मूलाज मैंने ऐसे लिखे हैं आपके लिए, इसका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इन फॉर्मूलाज को आपको याद रखना है। You can take the screenshot of this, okay, clear है, okay. So moving to the next slide. इसमें इस चैप्टर में न्यूमेरिकल आपको पूछे जाएंगे, इसके चांसेस काफी कम है क्योंकि न्यूमेरिकल को पूछने के लिए बोर्ड के पास बहुत सारे चैप्टर है, जैसे कि इफेक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट है, ग्रेविटेशन है, तो ये इंपॉर्टेंट चैप्टर में से न्यूमेरिकल ज्यादातर आने के चांसेस है। और ये जो है थ्योरेटिकल चैप्टर ज्यादा है, इसलिए न्यूमेरिकल जो है आपको मैंने समझा दिया, उसको आप खुद एक बार सॉल्व करके देखो, दिक्कत आई तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ, ठीक है। सो देखो यहाँ पर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल बेसिक्स है ना, देखो यहाँ पर हम हमारे पास क्या रहता है बेटा, एस एल वी रहता है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल बोलते हैं, ठीक है। सो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का बेसिक्स क्या क्या है बेटा, देखो सबसे पहले use to place the satellite in the specific orbit. Satellite launch vehicle का हम क्यों इस्तेमाल करते हैं, किसी भी सैटेलाइट को स्पेसिफिक ऑर्बिट में प्लेस करने के लिए। उसके बाद function based on Newton's third law of motion. Newton's third law of motion हमें क्या कहता है बेटा, every action every action there is, there is equal and opposite, equal and opposite reaction. Every action there is equal and opposite reaction. अब इसी प्रिंसिपल के ऊपर, इसी न्यूटन के लॉ के ऊपर ये जो है चीजें काम करती है। बात समझ में आ गई, क्लियर है? सो, यहां पर प्रोपल्शन मैकेनिज्म हमें क्या कहता है देखिए एक बार, है ना। देखो सबसे पहला पॉइंट क्या लिखा है बेटा, काफी डिटेल में मैंने सारे पॉइंट्स आपके लिए यहाँ पर नोट डाउन किए हैं, आपको इसका पीपीटी भी मिल जाएगा और आप चाहे तो, अ, लेक्चर देखते वक्त इसको नोट डाउन कर सकते हो आपके नोटबुक में। So launch vehicle uses a specific type of fuel. Launch vehicle जो है वो एक specific purest form of fuel का इस्तेमाल करता है। उसके बाद combustion of fuel produces high temperature gas. अब फ्यूल के कंबशन की वजह से, फ्यूल के जलने की वजह से हाई टेम्परेचर और वहां पर गैस बनते हैं। उसके बाद expelled forcefully through the nozzles at the rear of the launch vehicle. Launch vehicle के रियर साइड में फोर्सफुली उसको एक्सपेल किया जाता है, है ना। और डेफिनेटली वो क्या करेगा बेटा, थ्रस्ट जनरेट करेगा। क्या जनरेट करेगा वो? थ्रस्ट जनरेट करेगा। अब थ्रस्ट किसको कहते हैं बेटा? परपेंडिकुलर फोर्स, है ना। Perpendicular force applied is called thrust. इसी को ही हम क्या बोलते हैं बेटा? थ्रस्ट बोलते हैं। बात क्लियर है? देखो, so Newton's third law, explosion of gases generate thrust. Okay, gases का एक्सप्लोजन क्या जनरेट करेगा बेटा? थ्रस्ट जनरेट करके उसको ऊपर भेजेगा। So thrust propels the vehicle into the space. और थ्रस्ट ही क्या है? व्हीकल को स्पेस में प्रोपल करने का काम करता है। बात समझ में आ गई? क्लियर है? यस और नो? ओके, तो यहां पर और कुछ चीजें हम देखेंगे। सबसे पहली बात स्ट्रक्चर एंड वेट कंसिडरेशन, ठीक है। जैसे कि डिजाइन का पार्ट यहां पर आता है, है ना, किस तरीके से डिजाइन होना चाहिए, वेट कितना होना चाहिए, है ना, और उसी तरीके से उसका ऑर्बिट और सब चीजें जो है वो डिसाइड होती है। So structure depends on the satellite weight and orbit type, है ना। इसका एसएलवी का स्ट्रक्चर जो है वो सैटेलाइट के वेट के ऊपर डिपेंड रहता है और कौन से ऑर्बिट में उसको भेजना है इसके ऊपर डिपेंड रहता है। So fuel choice also influenced by these factors. In factors की वजह से कौन सा फ्यूल इस्तेमाल करना है इसके बारे में काफी स्पेसिफिक चॉइसेस करने पड़ते हैं और तब जाके वो चीजें सक्सेसफुली लॉन्च हो पाती है। उसके बाद क्या है बेटा, fuel constitutes a significant portion of the launch vehicles total weight. Fuel क्या करता है बेटा, सबसे ज्यादा वेट को कंट्रीब्यूट करता है, है ना, क्योंकि सबसे ज्यादा क्वांटिटी में वहां पर हमें फ्यूल की रिक्वायरमेंट है, है ना, तो इसलिए वेट सबसे ज्यादा फ्यूल का रहता है। उसके बाद मल्टी स्टेज लॉन्च व्हीकल, ये क्या है, देखो, large fuel weight address by using multi stage vehicles, weight reduction occurs step by step after each stage is utilized. देखो अब लार्ज फ्यूल वहां पर है, वेट भी काफी ज्यादा है, इसको ओवरकम करने के लिए हम यहाँ पर मल्टी स्टेज व्हीकल्स का इस्तेमाल करते हैं, है ना। यहाँ पर क्या होता है बेटा, स्टेप बाय स्टेप जो है वो वेट रिडक्शन होता है, ठीक है, अलग-अलग स्टेजेस पे, है ना। वो कैसे होता है वो आगे आने वाले स्लाइड में एक डायग्राम है, उसके अंदर हम ध्यान से समझेंगे। So staging example two stage launch vehicle, इसके अंदर सबसे पहले है टू स्टेज लॉन्च व्हीकल। इसके अंदर फर्स्ट स्टेज जो है उसमें क्या होता है बेटा, fuel and engine used for initial launch. इसके अंदर क्या है, फ्यूल और इंजन दोनों का इस्तेमाल किया जाता है इनिशियल लॉन्च के लिए फर्स्ट स्टेज के अंदर। उसके बाद after the first stage the empty fuel tank and engine are detached and discarded. अब फर्स्ट स्टेज होने के बाद, पूरा का पूरा फ्यूल बर्न होने के बाद, इग्निशन होने के बाद, वहां पर जो एम्प्टी फ्यूल टैंक बचता है उसको डिस्कार्ड कर दिया जाता है, उससे सेपरेट आउट कर दिया जाता है, ठीक है। सो सेकेंड स्टेज क्या है बेटा, remaining fuel, remaining fuel ignited for the continued propulsion, vehicle weight reduced enabling higher speed. बचा हुआ जो फ्यूल है वो इग्नाइट किया जाता है, है ना, कंटिन्यूड प्रपल्शन के लिए। एंड उसके बाद इस तरीके से जो वेट है उसका कम होता है और ज्यादा स्पीड पकड़ने में उसको आसानी होती है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? काफी आसान लैंग्वेज में, काफी सिंपल तरीके से ये सभी लेक्चर्स आपके सामने मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, है ना। तो शेयर कीजिए दोस्तों के साथ ताकि और भी बच्चों का इसमें फायदा हो सके। देखो यहां पर क्या है बेटा, common practice multi stage vehicles. क्या है मल्टी स्टेज व्हीकल्स, क्या है देखेंगे, है ना। ये कॉमनली यूज किया जाता है। Launch vehicles typically have a two और मोर स्टेज। कौन से भी लॉन्च व्हीकल को दो या फिर दो से ज्यादा स्टेजेस रहते हैं, जिसके अंदर इनहांसेस क्या करते हैं बेटा वो, enhances efficiency by shedding weight after each stage, है ना। हर स्टेज पे अपना वेट कम करके उसकी इफिशियंसी जो है वो बढ़ती रहती है, ठीक है। सो इसका एग्जाम्पल क्या है बेटा, सबसे पहला पीएसएलवी, जिसको हम पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, जो कि डेवलप किया गया है इसरो के द्वारा, जो कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है। So developed by the Indian Space Research Organisation, structure involves multiple stages to optimize efficiency. इस स्ट्रक्चर के अंदर अलग-अलग स्टेजेस रहती है ताकि इफिशियंसी को ऑप्टिमाइज किया जा सके, ठीक है। सो फिगर 10.5a जो है, है ना, provides a visual representation of the PSLV structure. 10.5a जो है वो हमें विजुअल रिप्रेजेंटेशन दे, देता है किसका, पीएसएलवी स्ट्रक्चर का। अब 10.5 इमेज किधर है, नेक्स्ट स्लाइड में है, उसको देखेंगे, है ना। हाँ देखो यहाँ पर structure of PSLV by, uh, made by ISRO, है ना। देखो यहाँ पर सबसे पहला क्या है बेटा, यहां से शुरू करते हैं। Engine using solid fuel which provides initial thrust. Engine क्या कर रहा है बेटा? सॉलिड फ्यूल का इस्तेमाल कर रहा है जो कि उसको इनिशियल थ्रस्ट देने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। सो, उसके बाद नेक्स्ट स्टेज पे, फर्स्ट स्टेज पे क्या होता है, देखो फर्स्ट स्टेज में सॉलिड फ्यूल का यहां पर इस्तेमाल हो रहा है, यूजिंग अ सॉलिड फ्यूल, ठीक है। अब ये बर्न होने के बाद थोड़ा सा वेट कम हो जाएगा। उसके बाद सेकेंड स्टेज में क्या होगा, लिक्विड फ्यूल का फिर से इस्तेमाल किया जाएगा, है ना। अब लिक्विड फ्यूल के बाद थर्ड स्टेज में क्या है, फिर से सॉलिड फ्यूल का इस्तेमाल किया जाएगा, है ना। स्टेप बाय स्टेप, अ, फ्यूल को बर्न करके उसका वेट रिड्यूस करने की कोशिश यहां पर की जाती है। सो फोर्थ स्टेज में क्या होगा बेटा, फोर्थ स्टेज यूजिंग फिर से लिक्विड फ्यूल, फोर्थ स्टेज फिर से क्या यूज करेगी, लिक्विड फ्यूल का इस्तेमाल करेगी। एंड लास्ट वन, यहां पर क्या रखा होता है बेटा, प्लेस फॉर द सैटेलाइट। यहां पर क्या रहता है, सैटेलाइट रहता है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है सभी चीजें? यस और नो कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ, ठीक है। So moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं। देखो यहां पर, है ना, यहां पर स्टेप बाय स्टेप चीजें दी है कि किस तरीके से लॉन्च किया जाता है किसी भी सैटेलाइट को। ये क्या है बेटा, ये स्पेस शटल है, ठीक है। उसके बाद स्पेस शटल थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद ये जो बूस्टर रॉकेट्स है ये क्या हो जाते हैं, सेपरेट आउट हो जाते हैं, है ना। यानी कि आप ये सोचो कि जिस मैकेनिज्म के ऊपर आपका दिवाली का रॉकेट ऊपर जाता है उसी सेम मैकेनिज्म का इस्तेमाल करके जितने भी लॉन्च व्हीकल्स है ये सैटेलाइट को ऊपर उनके ऑर्बिट में भेजने की कोशिश करते हैं, है ना। बिकॉज सेम मैकेनिज्म वहां पर भी प्रोड्यूस हो रहा है, वहां पर भी जो, अ, बारूद है उस रॉकेट के अंदर की वो बर्न हो रही है, अपथ्रस्ट प्रोड्यूस हो रहा है, इसलिए वो रॉकेट जो है वो ऊपर जा रहा है। सेम यहां पर सेम चीज है, सिर्फ ये थोड़ा सा बड़े स्केल में किया जाता है, इसकी कॉस्ट भी काफी ज्यादा रहती है। सो, यहां पर क्या होगा बेटा, सेपरेशन ऑफ बूस्टर रॉकेट्स, जो बूस्टर रॉकेट्स है वो सेपरेट आउट हो जाएंगे। उसके बाद फ्यूल टैंक जो है वो इस स्टेज पे क्या होगी, सेपरेट होगी। ये फर्स्ट, ठीक है, ये क्या है सेकंड, ये थर्ड, है ना। सो, इसके बाद क्या है बेटा, ये जो सैटेलाइट है ये इसके ऑर्बिट में चला जाएगा और अर्थ के अराउंड घूमता रहेगा। बात क्लियर है, समझ में आ रहा है, है ना। अब यहां पर एक इंटरेस्टिंग पॉइंट लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है बेटा, satellite is launch in its orbit and space shuttle returns to earth. जो उसके ऑर्बिट में सैटेलाइट लॉन्च किया जाता है वो स्पेस शटल में, वो फिर से धरती की तरफ वापस आता है, है ना। देखो अब इसके रिगार्डिंग एक पॉइंट है यहां पर लिखा हुआ, so the launch vehicles are costly because they can be used only once. देखो लॉन्च व्हीकल एक तो कॉस्टली रहते हैं, उसके बाद इतना ज़्यादा थ्रस्ट प्रोड्यूस करने के बाद वैसे भी उनके पास लाइफ नहीं बचती फिर से इस्तेमाल करने के लिए। फिर से उस लॉन्च व्हीकल के ऊपर अगर कोई सैटेलाइट को हम इंस्टॉल करके उसको भेजने की कोशिश करेंगे और अगर उसकी इफिशियंसी कम हो चुकी है तो वो प्रोजेक्ट फेल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर सिर्फ एक बार उसका इस्तेमाल होता है। लेकिन यूएसए जो है, USA has therefore developed a space shuttle figure 10.5 B जो कि आपको दिख रही है, which returns to the earth except for the fuel tank and can be reused in the multiple launches. देखो यहाँ पर फ्यूल टैंक को छोड़ के बाकी जो स्पेस शटल है वो वापस जो है वो अर्थ के ऊपर लौटाया जाना पॉसिबल है। और इसी तरीके से, आ, नासा ने जो मून वॉकर्स थे, नील आर्मस्ट्रॉन्ग और उनके साथ के दो लोग, तो वो तीनों को भी इसी तरीके से धरती के ऊपर वापस लाया था। ये टेक्नोलॉजी अभी यूएसए के पास है, इंडिया के पास भी धीरे-धीरे अब डेवलप होने वाली है। ठीक है, बात क्लियर है, समझ में आ रहा है? So moving to the next slide, next slide की तरफ बढ़ते हैं। देखो ऑलवेज रिमेंबर क्या लिखा है ऑलवेज रिमेंबर में, the rocket a type of fire cracker used in the Diwali is also the sort of launcher. अभी अभी बताया ना मैंने, रॉकेट जो हम इस्तेमाल करते हैं दिवाली के अंदर, ये भी क्या है बेटा, एक तरीके का लॉन्चर ही है। ठीक है, देखो यहां पर क्या लिखा है, it is sort of launcher. This rocket, the fuel is ignited using a fuse and the rocket is projected into the sky just like a satellite launcher. इसके अंदर हम क्या करते हैं बेटा, उसको एक बत्ती रहती है, ए, है ना, और उसको जब हम, अ, माचिस की तीली से या फिर अगरबत्ती से उसको जब जलाते हैं तो वो इग्नाइट होता है, उसके अंदर जो फ्यूल बारूद भरा हुआ है वो इग्नाइट होता है और रॉकेट जो है वो स्काई के अंदर चला जाता है। So similarly if the balloon is blown and release with its end open, the air in the balloon forcefully ejected and the balloon is pushed in the opposite direction, है ना। आपने कभी एक्सपेरिमेंट किया होगा कि बलून को फुलाने के बाद, है ना, एक बलून आपने फुला लिया और फुलाने के बाद उसको ऐसे पकड़ा आपने, है ना, और छोड़ दिया, गांठ वगैरह उसको नहीं बांधी थी, ऐसे पकड़ा और छोड़ दिया, वो बलून ऊपर जाएगा बहुत तेज स्पीड से, बिकॉज उसके अंदर की जो हवा है वो बाहर निकल रही है और वहां पर न्यूटन का थर्ड लॉ काम कर रहा है, every action there is equal and opposite reaction, है ना। तो इसी मैकेनिज्म के साथ वो बलून क्या हो रहा है बेटा, ऊपर जा रहा है। सो, देखो यहां पर this can be explain using the Newton's third law of motion. Definitely इसके पीछे क्या रिस्पॉन्सिबल है बेटा, Newton's third law of motion responsible है और इसी के ऊपर सभी डिस्कवरीज की जा रही है। ठीक है, बात क्लियर है, समझ में आ रहा है, यस और no? Moving to the next slide. देखो यहां पर देखो क्या लिखा है हेडलाइन में, space mission away from the earth, अर्थ से दूर भेजे गए कुछ space mission, इनके बारे में काफी दिलचस्प चीजें हम अभी डिस्कस करेंगे, बने रही है लेक्चर में, ठीक है। So artificial satellite enhance life, artificial satellite ने क्या किया है बेटा, लाइफ को इनहांस किया है, यस और no, definitely. So satellites play a crucial role in enriching our lives. Telescopes aboard satellites gather information about celestial objects in the universe. Satellite क्या करते हैं बेटा, यूनिवर्स के अंदर जो सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स है, सेलेस्टियल बॉडीज है, है ना, उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, ठीक है। So space missions for universe exploration, है ना। देखो काफी लंबे समय से, काफी पुराने जमाने से, है ना, 200, 300, 400, 500 साल पहले से ह्यूमन को ये क्यूरियोसिटी रही है कि वो स्पेस के बारे में एक्सप्लोरेशन कर सके, है ना। और इसी क्यूरियोसिटी का नतीजा है कि आज इतने सारे मिशन, जिसके अंदर इंडिया भी टॉप 5 स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आता है, जो कि हमारा इसरो है, तो इतने सारे स्पेस मिशंस अब लॉन्च किए जा रहे हैं, ये हमारे इंसानों के क्यूरियोसिटी का ही नतीजा है। So humans are always curious about the space. Spacecraft missions are launched to gain knowledge about the universe. Spacecraft mission को, अ, लॉन्च किया जाता है, क्यों? क्योंकि यूनिवर्स के बारे में नॉलेज गेन करने के लिए। So definitely telescopes on the spacecraft observe nearby objects in the solar system. अब सोलर सिस्टम के आसपास जो ऑब्जेक्ट है उनको जो टेलीस्कोप लगे हैं सैटेलाइट्स में, वो क्या करते हैं बेटा, ऑब्जर्व करते हैं, उनकी अलग-अलग तस्वीरें खींचते हैं और उन तस्वीर में से साइंटिस्ट को उनके मुताबिक डेटा मिलता है और उसके ऊपर आगे रिसर्च होता है, ठीक है, बात क्लियर है। So insights into solar system evolution, solar system के इवोल्यूशन की जो जर्नी है उसको जानने की भी कोशिश इंसान दिन प्रतिदिन करता जाता है, ठीक है। देखो यहां पर information from space missions aids in the understanding the creation and evolution of our solar system. देखो हमारा सोलर सिस्टम, हमारा पूरा ब्रह्मांड, ये पूरी दुनिया, पूरा यूनिवर्स कैसे बना है, इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन जानने के लिए इंसान काफी ज्यादा क्यूरियस है और इसके लिए धरती से काफी दूर स्पेस मिशंस को भेजा जाता है। जैसे कि रिसेंटली आदित्य एल वन को हमने भेजा है, जो कि लैग्रांज पॉइंट पर स्टेबल हो चुका है और वो सन को ऑब्जर्व कर रहा है, है ना। उसके कुछ दिन पहले हमने 2023 में वो, अ, चंद्रयान 3 मिशन को लॉन्च किया था, जो कि सक्सेसफुली चांद की धरती के ऊपर लैंड किया। वहां पर वो जो रोवर है उसने पूरे रिसर्चेस किए, एक्सपेरिमेंट कैरी आउट किए, है ना। तो ये सभी चीजें हैं। रिसेंटली जापान का भी एक, अ, यान जो है चंद्रयान, वो भी वहां पर पहुंच चुका है, ठीक है।
So valuable data contributes to scientific knowledge about the celestial bodies. Celestial bodies के बारे में ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें हमें बताते हैं, है ना, और इसके अंदर कंट्रीब्यूट करते हैं। Moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं। देखो यहां पर क्या है बेटा, एस्केप्स अर्थ्स ग्रेविटेशनल फोर्स, है ना, अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स को एस्केप करना भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ, इसके पहले मैं आपको एक और चीज बता देता हूं कि यहां पर क्या है बेटा कि मतलब अगर कोई टेलीस्कोप को सिचुएटेड है, कोई सोलर सिस्टम में टेलीस्कोप सिचुएटेड है, तो वो टेलीस्कोप काफी दूर की इमेजेस को कैप्चर कर रहा है, है ना, और जो इमेजेस वो कैप्चर कर रहा है, अभी रिसेंटली नासा ने रिलीज की थी इमेजेस टेलीस्कोप से खींची हुई, तो जो इमेजेस वो कैप्चर कर रहा है, जो लाइट उस तक पहुंच रही है, वो लगभग हजारों करोड़ों साल पुरानी है, है ना। यानी कि अगर हमें हमारा पास्ट देखना है, है ना, अगर हमें हमारा पास्ट देखना है तो वो टेलीस्कोप में खींचे हुए इमेज के अंदर हम देख सकते हैं। हाँ, इसको समझने के लिए एक और मैं एग्जांपल आपको बता देता हूं, है ना, हाइपोथेटिकल एग्जांपल कंसीडर करेंगे। सपोज धरती के ऊपर हमने एक बड़ा सा टेलीस्कोप या फिर बड़ा सा मिरर लगा दिया और उसके अंदर हम काफी दूर तक जूम करके देख सकते हैं, तो काफी दूर जब हम देखेंगे तो डेफिनेटली वहां से हमारे आंखों तक रोशनी आने के लिए हजारों लाखों करोड़ों लाइट ईयर्स लगेंगे, और मतलब जो हम देख रहे होंगे वो हजारों लाखों करोड़ों लाइट ईयर्स पहले का देख रहे होंगे, है ना। इसलिए हमारा पास्ट अगर हमको देखना है तो ऐसे ही बड़े-बड़े, जैसे कि हबल टेलीस्कोप है, ऐसे ही बड़े-बड़े टेलीस्कोप्स को हमें लॉन्च करना पड़ेगा और उनसे इस यूनिवर्स को ऑब्जर्व करना पड़ेगा, जो कि अभी साइंटिस्ट कर भी रहे हैं, है ना। तो डेफिनेटली अगर सन जो है, सन की रोशनी धरती के ऊपर आने के लिए लगभग सात साढ़े सात मिनट का वक्त लगता है, है ना। अगर इसी समय अगर सन जो है वो वैनिश हो जाए तो हमें उसको, उसका पता चलने के लिए सात मिनट का समय लगेगा, है ना। यानी कि सन वैनिश होने के सात मिनट बाद हमें ये पता चलेगा कि सन अभी नहीं है, है ना। तो ये पॉइंट को आप समझो। इसलिए जितना हमें पास्ट में जाकर देखना है उतने दूर के गैलेक्सीज को हमको ऑब्जर्व करना पड़ेगा। आ गई क्या बात समझ में? यानी कि सपोज हजार लाइट ईयर को दूर कोई प्लेनेट है धर, धरती जैसा, और वहां पर हम कोई मिरर लगा दे, है ना, बहुत बड़ा मिरर, ये हाइपोथेटिकल बात कर रहे हैं, ठीक है, बहुत बड़ा मिरर लगा दे और धरती से उस मिरर के अंदर अपने धरती को देखे तो अपने को पास्ट नजर आएगा जो कि हजार साल पुराना है, है ना। अब ये काफी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, इसके ऊपर कोई अलग से सेशन भी बनाऊंगा मैं, लेकिन इसके ऊपर आप भी अगर क्यूरियस हो तो थोड़ा सा रिसर्च करो, काफी इंटरेस्टिंग फिनोमिना है, है ना। आप चौंक जाएंगे इन सभी चीजों के बारे में पढ़ के। ओके, सो अब बढ़ते हैं। देखो यहां पर क्या है, escapes, escape earth gravitational force, है ना। किसी भी सैटेलाइट को अगर ऑर्बिट में सिचुएटेड होना है तो अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स से उसको एस्केप करना पड़ेगा, बाहर निकलना पड़ेगा definitely. So spacecraft must overcome the earth gravitational force to reach outer space. बाहरी स्पेस में जाने के लिए, अर्थ के एटमॉस्फेयर से, ग्रेविटेशनल पुल से बाहर निकलने के लिए डेफिनेटली उनके लिए क्या चाहिए बेटा, एक फोर्स चाहिए। और, अ, उसको ही हम क्या बोलते हैं, एस्केप वेलोसिटी बोलते हैं। एस्केप वेलोसिटी यानी कि वो स्पीड है जिस स्पीड से अगर स्पेसक्राफ्ट जाता है ऊपर तो वो अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से बाहर निकल पाएगा, है ना। उससे अगर कम है वेलोसिटी तो वो नहीं निकल पाएगा। अब ये अर्थ के केस में नहीं है, ये हर प्लैनेट के केस में एस्केप वेलोसिटी अलग-अलग होती है, है ना। चांद पर ग्रेविटी कम है इसलिए एस्केप वेलोसिटी भी वहां पर कम होगी डेफिनेटली। सो देखो, escape velocity on a planet can be calculated using a specific formula. Escape velocity को एक स्पेसिफिक फॉर्मूला से हम कैलकुलेट करते हैं। Understanding and calculating escape velocity is essential for successful space mission. देखो, एस्केप वेलोसिटी को कैलकुलेट करना और उसके मुताबिक अपथ्रस्ट को जनरेट करना, ये सब कैलकुलेशंस काफी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं किसी भी मिशन को अगर हमें सक्सेसफुली लॉन्च करना है तो, है ना। सो, यहां पर moving to the next slide, next slide की तरफ बढ़ते हैं। देखो अब एस्केप वेलोसिटी कितनी है, क्या है, ये भी हम निकाल के देखेंगे यहां पर। देखो हमारे पास एस्केप वेलोसिटी का एक फॉर्मूला है बेटा, क्या है, v escape is equals to under root of two G M upon R, है ना। अब जी क्या है बेटा, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में एम क्या है बेटा, मास ऑफ द प्लैनेट है। अब हम यहां पर किसकी बात कर रहे हैं, अर्थ की बात कर रहे हैं। मून पे अगर जाते तो हम यहाँ पे मास किसका लेते बेटा, मून का लेते, ठीक है। सो यहां पर आर क्या है, capital R, radius of that planet, ठीक है। अब स्पेसिफिकली हम किसकी एस्केप वेलोसिटी निकालनी चाहते हैं, escape, escape velocity of earth, है ना, escape velocity of earth. So देखो यहां पर ग्रेविटेशनल कांस्टेंट हमें पता है 6.67 into ten raised to minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर। उसके बाद में mass of the planet earth कितना है बेटा, 6 into ten raised to twenty four KG, and radius of the planet कितना है, 6.4 into ten raised to six metre.
बात क्लियर है? अब देखो सिंपल चीज है, यहां पर हम सिर्फ क्या करेंगे, वैल्यूज को पुट कर देंगे। देखो यहां पर 2 multiplied by 6.67 into 10 raised to minus 11 multiplied by mass of earth G 6 into 10 raised to 24 upon 6.4 into 10 raised to 6। अब ये 10 raised to 6 ऊपर जाएंगे, 24 में से माइनस होंगे, ये 11 माइनस हो जाएंगे, 13 बचेंगे, 13 में से 6 गए, कितने बचे बेटा बताओ, 7 बचेंगे, है ना। तो 10 raised to 7, और इसको अगर हम एडजस्ट कर ले इस पॉइंट को तो डेफिनेटली हमें एक वैल्यू मिलती है 11.18 into ten raise to three metre per second, है ना। अब इसको किलोमीटर पर सेकेंड में भी हम लिख सकते हैं, कैसे? देखो 11, ये टेन रेस टू थ्री इसको हटा देते हैं और कन्वर्ट कर देते हैं 11.8, 11.18 किलोमीटर पर सेकेंड। हाँ, ये क्या आ गई बेटा, क्या आ गई ये एस्केप वेलोसिटी ऑन अर्थ। क्या आ गई बेटा, एस्केप वेलोसिटी ऑन अर्थ, है ना। तो देयरफॉर अगर किसी भी स्पेसक्राफ्ट को अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से आउटर स्पेस में बाहर जाना है तो डेफिनेटली उसको 11.18 किलोमीटर पर सेकेंड के वेलोसिटी के साथ जाना पड़ेगा, अदरवाइज वो अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से बाहर नहीं निकल सकता। अब इतने स्पीड से जाना है, इतने एस्केप वेलोसिटी से जाना है, तो उस हिसाब से उसको फोर्स भी अप्लाई करना पड़ेगा, अपथ्रस्ट भी अप्लाई करना पड़ेगा। अब अगेन अपथ्रस्ट जो है वो उस पर्टिकुलर सैटेलाइट के लॉन्च व्हीकल के वेट के ऊपर डिपेंड करेगा। अब ये वेट के ऊपर क्या डिपेंड करेगा कि कितना फ्यूल उस सैटेलाइट या फिर लॉन्च व्हीकल के अंदर हमें बर्न करना पड़ेगा, तब जाके इतना अपथ्रस्ट जनरेट हो सके कि उसको 11.18 किलोमीटर पर सेकेंड की एस्केप वेलोसिटी देकर वो अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से बाहर निकल सके। बात क्लियर है, यस और no? So Thus, if the spacecraft is to escape the Earth's gravitational force to travel to the outer space, it must have a minimum velocity of 11.2 kilometer per second. हमने ये जो कैलकुलेट की बेटा, ये एक्यूरेट कैलकुलेट की है, है ना, मतलब इससे थोड़ी सी ज्यादा है ना, ये 11.18 है, तो हम यहां पर क्या कंसीडर कर रहे हैं बेटा, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड कंसीडर कर रहे हैं। बात क्लियर है, समझ में आ गया एस्केप वेलोसिटी का कंसेप्ट, है ना। So moving to the next slide, next slide की तरफ भी जाते हैं। देखो यहां पर क्या लिखा है, डू यू नो में क्या लिखा है देखिए। So the astronomical object closest to us is the moon, है ना। अर्थ के पास सबसे क्लोजेस्ट एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट जो है वो मून है, जो कि light takes 1 second to reach from moon to the earth, है ना। मून से अर्थ तक लाइट को आने के लिए लगभग 1 सेकेंड का समय लगता है। So it means that if we travel with the speed of light, इसका मतलब ये होता है कि अगर हम लाइट के स्पीड से ट्रैवल करते हैं तो लगभग it will take 1 second to reach the moon, है ना। अगर लाइट की स्पीड से ट्रैवल करते हुए तो एक सेकंड में हम मून तक पहुंच सकते हैं। कितने सेकंड में बेटा? एक सेकंड में, है ना। ऐसे हमने चंद्रयान भेजा था, उसके बाद वो, अ, नासा के एस्ट्रोनॉट्स नील आर्मस्ट्रांग वगैरह गए थे, उनको एक दिन दो दिन का समय लगा था, दो तीन दिन का। चंद्रयान को अपने आठ दिन का समय लगा, है ना, आप महीना भर का समय लगा। रशिया ने जो भेजा था उसको आठ दिन का समय लगा, है ना। तो ये, आ, मतलब अगर लाइट की स्पीड से ट्रैवल करना पॉसिबल हो जाए तो एक सेकंड की दूरी है, मतलब अर्थ से लेके मून तक, ठीक है। सो देखो, however since a spacecraft travels at much smaller speed, it takes longer time to reach the moon. The shortest time taken by a spacecraft to reach the moon so far is 8 hours and 36 minutes, है ना। सबसे कम समय, है ना, किसी स्पेसक्राफ्ट को जब लगा था, डेफिनेटली वो नासा का स्पेसक्राफ्ट था और उसको लगभग आठ घंटे 36 मिनट्स लगे थे इस दूरी को ट्रैवल करने के लिए। और अब ये हम इसके रेडियस से बात कर रहे हैं ना, रेडियस टू रेडियस मतलब सेंटर टू सेंटर बात कर रहे हैं, डिस्टेंस, है ना। लगभग तीन lakh, three lakh eighty four thousand kilometre का वहां पर डिस्टेंस है, जो कि अर्थ के स्पीड के बराबर हो जाता है, ठीक है। अब अर्थ के नहीं, वो लाइट की स्पीड के बराबर होता है, ठीक है। सो देखो, moving to the next slide, हाँ, क्या लिखा है बेटा यहां पर? मून मिशंस, है ना। ये काफी इंपॉर्टेंट एंड इंटीग्रल पार्ट रहा है हमारे स्पेस जर्नी का, है ना, इंडिया के लिहाज से भी, दुनिया के हिसाब से भी, है ना। मून काफी, अ, इंटरेस्टिंग बात रही है सब साइंटिस्ट के बीच में, क्योंकि वो काफी नजदीक है as compare to the other planets in the solar system, other celestial bodies in the solar system. So देखो यहां पर मून मिशंस ओवरव्यू यहां पर दिया गया है। Moon being the closest astronomical object was the first target for space mission. ये सबसे पहला टारगेट था space mission के लिए। मल्टीपल कंट्रीज जिसके अंदर यूएसए, सोवियत यूनियन जिसको हम रशिया बोलते हैं, यूरोप बोलते हैं, चाइना, जापान एंड इंडिया। इसलिए मैंने आपको बोला ना, इंडिया जो है वो टॉप पांच देशों में आता है मून मिशन के बारे में बात करते हैं तब। So executed missions on the moon, इन सभी कंट्रीज ने यूएसए, यूरोप, रशिया, उसके बाद में चीन, है ना, जापान, इंडिया, इन सभी कंट्रीज ने कभी ना कभी मून के ऊपर अपने मिशंस को लॉन्च किया है। मून उनका टारगेट रहा है, है ना। अब सोवियत यूनियन की जो सीरीज है मून मिशन की, वो लूना सीरीज है। क्या है बेटा? लूना, है ना। आपने देखा होगा लूना उनका नाम है वो मिशन का। So Soviet Union initiated moon exploration with the Luna series in 1959। सबसे पहले उन्होंने, अ, 1959 में मून एक्सप्लोरेशन को शुरू किया था। उसके बाद लूना 2 को लॉन्च किया गया 1959 में, was the first spacecraft to reach near the moon, है ना। रशिया का जो स्पेसक्राफ्ट है लूना 2 जिसका नाम है, वो सबसे पहला स्पेसक्राफ्ट है जो कि सबसे पहले चाँद के सबसे करीब पहुँच पाया है। So scientific analysis by the Luna series, इन्होंने क्या-क्या किया है ये भी देख लेते हैं। सो बिटवीन 1959 एंड 1975, अ, 59 से लेके 75 के बीच में लगभग 15 सोवियत स्पेसक्राफ्ट्स को, अ, एनालाइज द मून, अ, 15 सोवियत स्पेसक्राफ्ट को लॉन्च किया गया। उन्होंने क्या किया बेटा, एनालाइज द मून्स chemistry, है ना। मून के ऊपर कौन से कौन से गैसेस है, कौन से कौन से, अ, मिनरल्स है, कौन से एलिमेंट्स है, क्या क्या चीजें हैं वहां पर, अ, टेम्परेचर कंडीशन कैसे रहता है। सो, इन सभी चीजों को, है ना, moon's chemistry, moon's gravity, moon's density and moon's radiation, यानी कि मून का सरफेस कौन से रेडिएशन को इमिट करता है, इन सभी चीजों के बारे में उन्होंने काफी डिटेल्स को इकट्ठा किया। So last 4 crafts landed on the moon, इनके जो लास्ट 4 थे इन 15 में से लास्ट जो 4 थे वो मून के सरफेस के ऊपर लैंड किए। उसके बाद collecting and bringing back stone samples for laboratory analysis, और इन्होंने क्या किया, वहाँ जाकर, अ, जो, अ, सैंपल्स थे मून सरफेस के उसको भी कलेक्ट करके वहाँ पर लैबोरेटरी के अंदर फिर से उन्होंने रिसर्चेस उसके ऊपर की है। ठीक है, अब आप सोचोगे सर हमने तो चंद्रयान 3 के अंदर काफी अच्छा सक्सेस हासिल किया है, है ना, चाँद के ऊपर हम लगभग हॉलीवुड के फिल्म के बजट के जितने पैसों में चाँद के ऊपर हम सक्सेसफुली लैंड किए हैं, और हमने किया 2023 में, और ये सोवियत यूनियन और यूएसए ने किया 1959 में, है ना, 1975 में। तो ऐसा कैसे, इतना समय भारत को क्यों लग गया? तो दोस्तों आजादी के बाद, जैसे कि, आ, 1947 के बाद इंडिया के पास ज्यादा पैसा नहीं था कि ये स्पेस एक्सप्लोरेशन के अंदर वो इन्वेस्ट कर सके, है ना। जैसे जैसे देश डेवलप होता गया, जैसे जैसे लोगों की इनकम बढ़ती गई, जैसे जैसे गवर्नमेंट की इनकम बढ़ती गई, वैसे वैसे इसरो को फंडिंग भी बढ़ती रही। और आज ये नतीजा है कि इसरो दुनिया के टॉप 5 स्पेस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आता है, और वो भी सबसे कम बजट में, काफी इफिशिएंट कॉस्ट में सब मिशंस को सक्सेसफुली कैरी आउट करता है, है ना। यानी कि जो 600-700 करोड़ में हमने चाँद के ऊपर यान भेजा है, तो हॉलीवुड के फिल्मों को बनाने के लिए 1000 करोड़ लग जाते हैं, है ना, जो कि स्पेस के ऊपर बेस्ड रहती है, है ना। तो हॉलीवुड के फिल्म के बजट से भी कम पैसों में हमने चाँद के ऊपर अपना रोवर, अपना जो यान है उसको भेजा है, है ना। ये काफी प्राउड बात है हमारे भारत के लिए, और उम्मीद है कि आगे चलकर चांद से वापस आने का मैकेनिज्म भी इसरो जल्दी से जल्दी डेवलप कर पाए। उम्मीद है कि चंद्रयान 4 नहीं, चंद्रयान 5 तक हमारे पास ये टेक्नोलॉजी आ जाएंगी कि हम चांद से लेकर वो जो सैंपल है उसको वापस धरती के ऊपर ला सके। और उसके बाद ये कोशिश रहेंगी कि कोई इंसान, भारत का इंसान कोई चांद के ऊपर पहला कदम रख सके। और देखो, चांद के ऊपर कदम रखना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन चांद से हमें क्या-क्या जानकारी मिली है, क्या-क्या इंफॉर्मेशन मिली है, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आ गई बात समझ में? क्लियर है? यस और no? So moving to the next slide, next slide की तरफ जाते हैं। देखो, सो अमेरिकन मून मिशंस, हाँ, ये काफी पॉपुलर मिशंस रहे हैं ना, जो कि नासा के द्वारा कंडक्ट किए गए थे, ठीक है। लगभग 1962 से लेके 1972 के बीच में ये जो मून मिशन है इनको एग्जीक्यूट किया गया। उसके साथ साथ USA executed a series of manned and unmanned moon missions from 1962 to 1972, है ना। यहाँ पे कुछ मैन्ड मिशन थे, कोई अनमैन्ड थे, यानी कि जिसके अंदर आदमी नहीं था, जिसके अंदर आदमी थे, है ना। लेकिन मून के सरफेस के ऊपर पहला कदम रखने से पहले जो तीन लोगों ने कदम रखा, है ना, दो, एक लोगों, दो लोगों ने कदम रखा सबसे पहला, है ना, एक ऊपर घूम रहा था। तो इसके पहले जो धरती के ऊपर एक्सपेरिमेंट्स हुए, है ना, इंसान को मून पे भेजने के लिए, उसमें काफी ज्यादा, लगभग 40 से ज्यादा एस्ट्रोनॉट्स की जान उसके अंदर जा चुकी है, है ना। ये, अ, धरती के ऊपर जो एक्सपेरिमेंट हो रहे थे उनको भेजने के लिए उसके अंदर, है ना, 40-50 लोगों की जान जाने के बाद तब जाके ये सक्सेस 1969 को मिला है, है ना। तो इसके पीछे काफी दर्दनाक दास्ता है जो कि फिर कभी आपसे डिस्कस की जाएंगी। सो, देखो यहां पर इन द जुलाई 1969, उन्नीस, 1969 में Neil Armstrong became the first human to step on the moon during the Apollo 11 mission. कौन मिशन का नाम क्या था बेटा? अपोलो 11 मिशन था। 1969 में नील आर्मस्ट्रॉन्ग ऐसा पहला इंसान बन जाता है जिसने मून के सरफेस के ऊपर सबसे पहला कदम, इंसानों के इतिहास में सबसे पहला कदम रखा था, ठीक है। सो, उसके बाद हमारा कंट्रीब्यूशन भी देख लेते हैं, चंद्रयान 2, चंद्रयान 1, है ना। यहाँ पर चंद्रयान 1 की इंफॉर्मेशन है आपके सिलेबस में, लेकिन मैं आपको दोनों भी बताऊंगा, चंद्रयान 2 भी बताऊंगा और 3 बता दिया मैंने आपको। सो इंडियन कंट्रीब्यूशन क्या है, इसके अंदर हमारे पास बहुत पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम बोलते हैं इसरो, है ना, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। सो, देखो इसरो ने क्या किया बेटा, 2008 में, 2008 में सबसे पहले चंद्रयान 1 मिशन को लॉन्च किया था, ठीक है। अब चंद्रयान 1 मिशन में क्या-क्या हुआ देखो, in 2008 ISRO successfully launch Chandrayaan 1, India's first lunar mission. 2008 में चंद्रयान 1 जो है वो भारत का सबसे पहला लूनार मिशन था। लूनार यानी कि क्या, मून के टारगेटेड, मून के ऊपर टारगेटेड मिशन है ना, जिसको हम लूनार मिशन बोलते हैं। So Chandrayaan 1 discover the presence of water on the moon surface, ये काफी बड़ी अचीवमेंट थी पूरे हिस्ट्री के अंदर। चंद्रयान 1 ने मून के सरफेस के ऊपर वाटर की डिस्कवरी की थी, जो कि आज तक दुनिया को नहीं पता था, 2008 तक दुनिया को नहीं पता था। सो, अब इसकी वजह से ये सिग्निफिकेंट अचीवमेंट बन जाता है पूरे दुनिया के अंदर। ओके, उसके बाद चंद्रयान 2 में हमारी कोशिश थी कि उसको, अ, सेफली चाँद के सरफेस के ऊपर लैंड किया जा सके, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो लैंड नहीं हुआ। लेकिन not the Chandrayaan 2 mission is not completely failed, है ना, जो कि हमने प्रोपोल्शन मॉडल छोड़ा था वो अभी भी घूम रहा था, है ना, मतलब वो लगभग 50% वो मिशन जो है वो सक्सेसफुल हो चुका था, 50 नहीं 70-80% हो चुका था, सिर्फ लैंडिंग में दिक्कत आई इसलिए वो क्रैश लैंड कर गया, है ना। और वो गलती हमने सुधार कर चंद्रयान 3 को इतने गर्व के साथ चाँद के ऊपर चलाया उस रोवर को कि पूरी दुनिया उसको देखती रह गई। आ गई बात समझ में? सो, देखो नेक्स्ट क्या है बेटा, इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस। क्या है? इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस, ठीक है। देखो इधर, so multiple nations collaborated in the moon exploration contributing to our understanding of lunar conditions. देखो यहाँ पर बहुत सारे देशों ने इसके अंदर कंट्रीब्यूशन किया है चंद्रयान मिशन के अंदर। इंडिया का जो है वो Chandrayaan 1 added a valuable insight to the global knowledge base. देखो पूरी दुनिया को ग्लोबल नॉलेज के अंदर हमने काफी ज्यादा, अ, कंट्रीब्यूशन किया है मून के ऊपर वाटर की डिस्कवरी करने के बाद। Okay, so moving to the next slide, next slide की तरफ बढ़ते हैं। देखो अब क्या है बेटा, मार्स मिशंस है। कौन से मिशंस? मार्स मिशन, जो कि इंडिया ने भी सक्सेसफुली एक मार्स मिशन को लॉन्च किया, वो भी काफी कम बजट में किया है। देखो अर्थ्स नियरेस्ट नेबर है ना, कोई नजदीकी अगर कोई प्लैनेट है, है ना, अब ये, अ, मून जो है वो अर्थ का नेचुरल सैटेलाइट है, कोई प्लैनेट नहीं है सोलर सिस्टम का, है ना। तो अर्थ के नजदीकी कोई प्लैनेट है तो उसका नाम है मार्स, जिसको हम मंगल बोलते हैं, है ना। So Mars the second closest astronomical object to the earth after the moon. Moon के बाद सबसे क्लोजेस्ट दूसरा कोई एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट है तो वो मार्स है। Has been a target for a space exploration, इसलिए इसको भी स्पेस एक्सप्लोरेशन के अंदर टारगेट किया गया, है ना। सो, यहाँ पर challenges in Mars mission, Mars mission के अंदर चैलेंजेस क्या क्या है बेटा, देखो Mars exploration possesses Significant challenges with nearly half of the missions encountering difficulties और फेलियर्स, क्योंकि देखो ऑब्वियसली दूरी काफी ज्यादा है मार्स की, मार्स के अंदर कोई वायुमंडल नहीं है, तो वहां पर, अ, इसलिए दिक्कत है कि, अ, बहुत सारे मिशंस ऑलरेडी फेल हो गए। उसके बाद distance and complexity of Mars mission take inherently demanding. So ISRO cost effective success, ISRO का सबसे कॉस्ट इफेक्टिव सक्सेस है क्योंकि हमने काफी कम बजट में मार्स का मिशन जो है वो सक्सेसफुल किया है, है ना। ISRO with its cost effective approach achieved the remarkable success in the Mars exploration. Spacecraft का नाम था बेटा मंगलयान। क्या नाम था उसका? मंगलयान। क्योंकि मार्स को मराठी में या फिर देवनागरी में मंगल बोला जाता है। क्या बोला जाता है बेटा? Mangal. So Mangalyaan launch in the November 2013, 2013 के अंदर, नवंबर 2013 के अंदर मंगलयान को लॉन्च किया गया। Exemplifies India's efficient entry into the interplanetary mission. और 2014 में लगभग 4-5 महीने में ये सक्सेसफुली उस मार्स के पास पहुंच गया, है ना। इसके पहले नासा ने भी काफी ज्यादा मिशंस यहाँ पर किए हैं, जो कि उनका एक रोवर है वो अभी भी मार्स के सरफेस के ऊपर है और वहां से डेटा नासा को भेज रहा है। वहां की फोटोग्राफ्स मार्स के सरफेस के ऊपर की वो भी अवेलेबल है, जिसको आप देख सकते हो। आ गई बात समझ में? यस और नो? सो मंगलयान यूनिक कंट्रीब्यूशंस, देखो यहाँ पर Mangalyaan orbited Mars successfully in the September 2014। एक लगभग एक साल के समय में वो मार्स को सक्सेसफुली ऑर्बिट करने लगा Mangalyaan, providing valuable insights into the Martian surface and atmosphere. Mars के एटमॉस्फेयर के बारे में और मार्स के सरफेस के बारे में काफी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन इस, अ, मंगलयान ने हमें प्रोवाइड की है। So ISRO accomplishes, accomplishment in a cost effective Mars exploration stands out among the global space missions. अब ये कॉस्ट इफेक्टिवनेस की वजह से इसरो जो है वो पूरी दुनिया में स्टैंड आउट कर गया कि कॉस्ट इफेक्टिव, अ, तरीके से कैसे सक्सेसफुल मिशंस को लॉन्च किया जा सकता है। इसका एक उदाहरण पूरे दुनिया के सामने इसरो ने खड़ा किया है। ठीक है, सो देखो साइंटिफिक अचीवमेंट्स, साइंटिफिक अचीवमेंट्स क्या क्या है बेटा? Mangalyaan gathered essential data about the Mars, enhancing our understanding of the red planet's characteristic. इसको रेड प्लैनेट भी बोला जाता है। उसके बाद the mission showcased India's capabilities in space research and exploration, है ना। इस मिशन ने यह भी बता दिया पूरे दुनिया को कि इंडिया की कितनी कैपेबिलिटी है स्पेस रिसर्च के मामले में एंड एक्सप्लोरेशन के मामले में, है ना। National pride in ISRO's success, देखो यहाँ पर ISRO exemplary performance in the Mars exploration in source of national pride. The successful and cost effective mission further establishes India's position in the global space community.
इसरो की पूरे दुनिया के स्पेस कम्युनिटी के अंदर, पूरे दुनिया के रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इसरो की एक यूनिक पोजीशन यहां पर बन पाई है ये सक्सेसफुल मार्स मिशन की वजह से। और उसके बाद चंद्रयान 3 में भी हमने वो प्रूव करके दिखाया है कि सबसे कम कॉस्ट में सबसे इफिशिएंट तरीके से सक्सेसफुल मिशंस हम कैसे लॉन्च कर सकते हैं। बात क्लियर है? यस और no? Okay, so moving to the next slide. Next slide की तरफ बढ़ते हैं। देखो इंडियंस इन स्पेस, इंडिया में से कौन से कौन से लोग, अ, स्पेस के अंदर सबसे पहले गए। इसके अंदर सबसे पहला नाम आता है बेटा राकेश शर्मा का, इसका नाम आता है राकेश शर्मा। सो, देखो हाँ, यहां पर Rakesh Sharma was the first Indian to travel space. He went into the space along with the two Russian astronauts under the joint Indo-USSR space program. He stayed in the space for 8 days. Rakesh Sharma वो पहला इंसान था जो कि रशिया, है ना, रशियन, अ, एस्ट्रोनॉट्स के साथ मिलकर, है ना, इंडिया और यूएसएसआर का एक, अ, कोलैबोरेशन हुआ था और उस प्रोग्राम के तहत लगभग 8 दिन ये स्पेस में रहे थे राकेश शर्मा जी। ओके, उसके बाद में क्या है बेटा, कल्पना चावला, जो कि आपको पता है, Kalpana Chawla obtain her engineering in aeronautics degree from Punjab and in 1988। उन्होंने, कल्पना चावला ने 1988 में पंजाब में से, अ, उसकी, अ, डिग्री को कंप्लीट किया जो कि इंजीनियरिंग इन एस्ट्रोनॉट्स था। उसके बाद obtain her doctorate from University of Colorado, PhD complete किया, डॉक्टरेट डिग्री ली यूनिवर्सिटी ऑफ कोलोराडो से। उसके बाद she was in the space for 336 hours during research mission. वो लगभग 336 घंटे स्पेस में थी, है ना, लगभग, अ, मेरे ख्याल से लगभग वो एक छः से, छः से लेके 7 दिन का समय है। So while returning to the earth from the space, मतलब अर्थ की तरफ स्पेस से आते वक्त फर्स्ट फरवरी 2003 को the Columbia spacecraft exploded and Kalpana perished. देखो काफी दर्दनाक हादसा रहा है ये, क्योंकि, अ, सब, सब कुछ सक्सेसफुल हुआ था, रिसर्च वगैरह अच्छे तरीके से हुई थी, लेकिन वापस आते वक्त जो कि समय था, जो दिन था, वो फर्स्ट ऑफ फरवरी दो, 2003 का दिन था और उस दिन कोलंबिया नाम का स्पेसक्राफ्ट जो है वो एक्सप्लोड हो जाता है और अनफॉर्चुनेटली कल्पना चावला की उस स्पेसक्राफ्ट के अंदर दर्दनाक मौत हो जाती है, है ना। तो ये काफ़ी बुरी चीज़ रही है।
लेकिन अल्टीमेटली उन्होंने वहाँ पर रिसर्चेस की है, ये उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन बनता है। सो, यहाँ पर सुनीता विलियम्स, ये भी, अ, Sunita Williams travel to the International Space Station in the space shuttle Discovery in the 2006, 2006 में ये इन्होंने ट्रैवल किया है। उन्होंने लगभग 29 आवर्स जो है, she work for the 29 hours outside the space station, space station के बाहर है ना, वो सूट पहन के वो रिपेयरिंग वगैरह मेंटेनेंस का काम लगभग 29 आवर्स इन्होंने किया है। She created a record by staying for 192 days in the space, है ना, स्पेस के अंदर लगभग 192 डेज, है ना, लगभग 6 महीने का समय आता है, तो उतने दिन रहकर उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। ओके, किन्होंने? सुनीता विलियम्स जी ने। आ गई बात समझ में। उसके बाद आज हम देखेंगे बेटा varied approaches to the planetary study employing orbiting, landing and flybys for diverse exploration of planet. देखो यहाँ पर अलग-अलग, अ, प्लैनेट को स्टडी करने के बाद, उनके, अ, ऑर्बिट को स्टडी करने के बाद हम सैटेलाइट को लॉन्च कर सकते हैं और उस हिसाब से हम और भी ज़्यादा प्लैनेट्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं। उसके बाद एस्टेरॉइड्स एंड कॉमेट्स एक्सप्लोरेशन, है ना, जैसे कि प्लैनेट्स के साथ-साथ एस्टेरॉइड्स एंड कॉमेट्स का भी एक्सप्लोरेशन करना जरूरी है। तो observing, collecting data and returning samples for detail study, है ना। अब ऐसे, अ, एस्टेरॉइड्स एंड कॉमेट्स का डेटा कलेक्ट करके वो सैंपल्स को वापस भेजना और उसके ऊपर स्टडी करना, ये भी एक मकसद है। उसके बाद में सैंपल रिटर्न सिग्निफिकेंस, यानी कि जो सैंपल वापस आते हैं उसका सिग्निफिकेंस क्या है बेटा? Crucial insights into solar system composition through the collected samples, है ना। सोलर सिस्टम के बारे में हमें और भी क्रूशियल इंफॉर्मेशन पता चलती है अगर हम बात करते हैं जो सैंपल हमारे पास मौजूद है उसके बारे में, ठीक है। अब क्या है बेटा, solar system understanding. Mission data clarifies concepts regarding solar system origin and evolution. अब कोई भी space mission जो है, जैसे कि हमने सोलार सिस्टम के अंदर, अ, सन के सबसे पास इसरो ने आदित्य एल वन जो है उसको लॉन्च किया, वो कि सक्सेसफुली वहाँ पर डिप्लॉय भी हो चुका है। तो वहाँ पर उस हिसाब से ये ओरिजिन सोलर सिस्टम का एंड इवोल्यूशन, किस तरीके से सोलर सिस्टम इवॉल्व हुई है, ये पता कर पाना काफी आसान बन जाता है, ठीक है। उसके बाद इंटरडिसिप्लिनरी डिस्कवरीज, जैसे कि missions offer holistic insights enriching our understanding of the cosmic environment. देखो यहाँ पर एक एनवायरनमेंट क्रिएट होता है, है ना, कॉस्मोलॉजी के बारे में डिस्कस करने के लिए। एंड अलग-अलग जो है इंटरडिसिप्लिनरी, अ, डिस्कवरी जो है वो होती रहती है, ठीक है, क्योंकि हर डिस्कवरी एक के ऊपर एक डिपेंडेंट रहती है, है ना। So one by one step by step ये सभी चीजें होती है, है ना। देखो Indian progress in launch vehicles, launch vehicles के अंदर भारत ने क्या-क्या प्रोग्रेस की है, जो कि टाइटल है इंडिया एंड स्पेस टेक्नोलॉजी। देखो noteworthy advancements in the science and technology with the various launch vehicles developed capable of deploying satellites up to 2500 kg into diverse orbit. देखो इसरो ने काफी रिमार्केबल अचीवमेंट पिछले कुछ सालों में अचीव किया है और इसरो ने एक, अ, स-, अ, लॉन्च व्हीकल को डेवलप किया है। लगभग वो 2500 किलो तक वजन का सैटेलाइट जो है वो ऑर्बिट में अलग-अलग डाइवर्स ऑर्बिट में भेजने के कैपेबल है, ठीक है। सो ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास कुछ की लॉन्च व्हीकल्स है, जैसे कि PSLV and GSLV, है ना। ये कुछ important, uh, majorly use launch vehicles है। PSLV and GSLV stand out a crucial launchers in the Indian space program, integral for placing satellites into different orbits. ये काफी इंपॉर्टेंट है और ज्यादातर इन्हीं PSLV and GSLV का ही इस्तेमाल करके अलग-अलग सैटेलाइट्स को इंडियन स्पेस प्रोग्राम के तहत लॉन्च किया जाता है, ठीक है। उसके बाद नेशनल डेवलपमेंट इंपैक्ट, देखो क्या है यहाँ पर लिखा हुआ, scientific and technological achievements contribute significantly to national and social development. देखो यहाँ पर स्पेस के अंदर रिसर्च जो होती है, जो टेक्नोलॉजिकल अचीवमेंट होती है, इसकी वजह से हमारे सोसाइटी के अंदर और हमारे पूरे दू-, देश के अंदर एक इंपैक्ट क्रिएट होता है। उसके बाद launch vehicles play a vital role in enhancing communication, broadcasting and meteorological services. अब लॉन्च व्हीकल की मदद से अलग-अलग सैटेलाइट्स को आसानी से ऑर्बिट में भेजना अगर पॉसिबल हो पाया है तो इस वजह से यहाँ पर कम्युनिकेशन इन्हांस होता है। उसके बाद में ब्रॉडकास्टिंग भी काफी आसान और सस्ती बन जाती है। मेट्रोलॉजिकल सर्विसेज जो है वो भी काफी बढ़िया तरीके से काम करती है, ठीक है। सो इनसैट एंड जीसैट क्या लिखा है बेटा, INSAT and GSAT satellite series. देखो active engagement in telecommunication, television broadcasting and meteorological services critical for the widespread availability of television, telephone and internet services across the nation. यहां पर इसकी वजह से INSAT and GSAT satellite series की वजह से इधर टेलीकम्युनिकेशन के अंदर, टेलीविजन के अंदर, टेलीफोन के अंदर, इंटरनेट सर्विसेज के बारे में और मेट्रोलॉजिकल ब्रॉडकास्टिंग के अंदर काफी ज्यादा डेवलपमेंट हमें देखने को मिली है, ठीक है। उसके बाद moving to the next slide, देखो अब क्या है बेटा, एजुसैट सैटेलाइट फॉर एजुकेशन। ये जो सैटेलाइट है ये एजुकेशन के लिए है, जिसको क्या बोला जाता है बेटा, एजुसैट बोला जाता है, ठीक है। देखो यहां पर EDUSAT part, part of the series serves a specific role in the field of education. ये एजुकेशन के फील्ड में काफी इंपॉर्टेंट काम करता है। ये कि, अ, एजुसैट जो है वो एक सैटेलाइट सीरीज का पार्ट है। So I R highlights the multifaceted applications of satellite technology. Satellite technology के मल्टीपल एप्लीकेशंस यहां पर हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद IRS satellite series for resource management. देखो IRS series dedicated to monitoring and managing natural resources. IRS series जो है वो, अ, मॉनिटर करती है और मैनेज करती है किसको बेटा, नेचुरल रिसोर्सेस को, ठीक है। उसके बाद plays a vital role in disaster management efforts. Disaster management efforts के अंदर भी काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि नेचुरल जो रिसोर्सेस है उनके, उनका पता लगाने के बाद, अ, कोई डिजास्टर है उसके बारे में भी पता लगा पाना वो एक, अ, फ्लो में आ जाता है, है ना। तो ये डिजास्टर मैनेजमेंट भी इसका इंपॉर्टेंट रोल है। उसके बाद I R N S S satellite series for location precision. देखो लोकेशन की एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए, है ना, जितना एक्यूरेट लोकेशन होगा उतना करेक्ट डेटा हमें मिल पाएगा, और जितना डेटा करेक्ट होगा उतने साइंटिफिक रिसर्चेस के ऊपर हम ट्रस्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो यहां पर I R N S S series establish for the precise location determination using latitude and longitude, है ना। लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड के जो लाइंस इंटरसेक्शन है उसके हिसाब से वो लोकेशन प्रिसाइजनेस को डिफाइन करता है। So enables accurate positioning of any place on the earth surface. इसकी वजह से अर्थ की सरफेस के ऊपर कहीं पर भी एक्यूरेट पोजिशनिंग, एक्यूरेट मैपिंग, है ना, हमें देखने को मिलती है। आ गई बात समझ में? So moving to the next slide. Next slide में क्या लिखा है बेटा, देखो यहां पर थंबा तिरुवनंतपुरम में जो सिचुएटेड है थंबा, इसके अंदर क्या है बेटा, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर है। क्या है बेटा, Vikram Sarabhai space centre, okay. उसके बाद में श्रीहरिकोटा, श्रीहरिकोटा के अंदर Satish Dhawan space research centre है, ठीक है। और उसके बाद में चंदीपुर जो कि ओडिशा के अंदर सिचुएटेड है, उसके अंदर स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है, है ना, अहमदाबाद में, ठीक है। आ गई बात समझ में, यस और नो, क्लियर है? Okay, so moving to the next slide. Next slide की तरफ बढ़ते हैं। इंट्रोडक्शन टू द साइंटिस्ट, है ना, कुछ इंडियन साइंटिस्ट के बारे में भी जानना जरूरी है। तो अभी आपने नाम सुना ना, विक्रम साराभाई स्पेस स्टेशन, तो ये विक्रम साराभाई जी कौन है, इनके बारे में थोड़ा सा एक पढ़ लेते हैं। Vikram Sarabhai is the consider as father of Indian space programme. Vikram Sarabhai जो है ये इंडियन स्पेस प्रोग्राम के फादर कहे जाते हैं, है ना। So his efforts led to the foundation of physical research laboratory PRL at the Ahmedabad. देखो उन्होंने फिजिकल रिसर्च लैबोरेटरी को सबसे पहले शुरू किया था, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में पीआरएल बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? पीआरएल। ओके, सो अहमदाबाद के अंदर था ये। एंड 1962 के अंदर Indian government constituted Indian National Committee for Space Research under his chairmanship and first satellite launch center was established at the Thumba in 1963, है ना। विक्रम साराभाई, अ, जी के लीडरशिप के अंदर इंडिया ने एक, अ, इंडियन गवर्नमेंट ने इन 1962 में, उन्नीस सौ, 1962 में यहाँ पर Indian National Committee for Space Research का गठन किया और उसके तहत वो, अ, फर्स्ट सैटेलाइट जो है वो भी फर्स्ट सैटेलाइट लॉन्च सेंटर भी इस्टेब्लिश किया गया थुम्बा के अंदर, जो कि 1963 में पॉसिबल हुआ, है ना। लगभग ये कमिटी इस्टेब्लिशमेंट के, अ, लगभग द-, दस, एक साल बाद। आ गई बात समझ में। So the launching of India's first satellite Aryabhata into the space was the result of his effort. और इसके बाद इंडिया का पहला स्पेस सैटेलाइट लॉन्च हुआ जिसका नाम है आर्यभट्ट, और ये इन्हीं के एफर्ट का, इन्हीं के परिश्रम का नतीजा था, ठीक है। सो देखो, he played an important role in the establishment of Indian Space Research Organization. और इसके बाद इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन को एस्टैब्लिश किया गया, जिसके अंदर इनका बहुत बड़ा रोल था, है ना। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम आज इसरो के नाम से जानते हैं, ठीक है। बात क्लियर है, समझ में आ रहा है? Okay, so moving to the next slide. Next slide की तरफ बढ़ते हैं। ऑब्जेक्ट अराउंड अर्थ, है ना, ऑब्जेक्ट्स अराउंड अर्थ। देखो यहां पर सबसे पहले besides artificial satellite, non functional satellite launcher parts and debris orbit the earth. देखो आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो कि वर्किंग कंडीशन में है उनको छोड़ के नॉन फंक्शनल सैटेलाइट भी कुछ, अ, अवेलेबल है, उसके साथ साथ कुछ लॉन्चर के पार्ट्स अवेलेबल है, है ना, कुछ सेपरेटेड फ्यूल टैंक्स है और अलग-अलग डेब्रीज स्पेस के अंदर मौजूद है। डेब्रीज इंक्लूड्स क्या क्या रहता है बेटा इसके अंदर, fragments from collisions and detach parts from satellite launches. देखो यहां पर फ्रैगमेंट्स रहते हैं जो कि कोलिजन की वजह से होते हैं, एंड सैटेलाइट लॉन्च के वक्त जो डिटैच हुए पार्ट है वो यहां पर मौजूद रहते हैं, है ना। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, है ना। क्या है? स्पेस वेस्ट जिसको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? स्पेस वेस्ट, जो कि जनरेटेड बाय जनरेटेड बाय ह्यूमन, है ना, इंसानों के द्वारा जनरेट किया गया स्पेस वेस्ट, ठीक है। सो, इसको हम स्पेस डेब्रीज बोलते हैं। एक्सटेंसिव डेब्रीज प्रेजेंट, यहां पर बहुत ज्यादा क्वांटिटी में डेब्रीज वेस्ट जो है वो मौजूद है। लगभग अप्रोक्सीमेटली 2 करोड़ पीसेस, लगभग 2 करोड़ पीसेस, मैनमेड पीसेस वो वहां पर मौजूद है। Each over 1 centimetre in length were estimated in 2016। हर एक की लेंथ लगभग 1 सेंटीमीटर है और उससे ज्यादा है, 1 सेंटीमीटर से ज्यादा है, जो कि 2016 में इस डेटा को बताया गया था। लेकिन हालांकि अब 16 से लेके 24 तक अब ये काफी ज्यादा बढ़ चुका होगा, है ना, ये 2 करोड़ ऑलमोस्ट डबल हो चुका होगा। Yes, so continuous increase in space debris poses risk to satellites and spacecraft. देखो यहां पर जितनी स्पेस डेब्रीज जो है, अ, स्पेस के अंदर एक ही जगह पे इकट्ठा होगी, उतने ज्यादा रिस्क जो है, है ना, किसकी बेटा, सैटेलाइट एंड स्पेसक्राफ्ट के फेलियर की रिस्क जो है वो बढ़ेगी, है ना। सो, उसके बाद पोटेंशियल हार्म टू सैटेलाइट, जो कि ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सैटेलाइट है उनको भी हार्म पहुंच सकता है, है ना। देखो debris can collide with the operational satellites leading to the potential damage, जो कि वर्किंग कंडीशन में सैटेलाइट है उनके साथ ये डेब्रिज टकराकर उनको भी डैमेज कर सकती है। उसके बाद growing debris poses a threat to launching a new spacecraft in the future, है ना। जितनी ज्यादा डेब्रिज बढ़ जा, बढ़ती जा रही है उतना ज्यादा खतरा है नए स्पेसक्राफ्ट को, नए सैटेलाइट्स को स्पेस में लॉन्च करना, है ना। उसके बाद moving to the next slide, देखो और कुछ पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे। Challenges in space debris management. Space debris management के अंदर क्या-क्या चैलेंजेस है, देखो बेटा, managing increasing space debris is essential to prevent collisions and protect satellites. देखो यहां पर डेब्रीज को मैनेज करना, डेब्रीज को कम करना ये इंपॉर्टेंट है, बिकॉज कोलिजन को अवॉइड करना है, है ना, सैटेलाइट को फेल होने से बचाना है। उसके बाद ongoing studies and experiments aim to find effective solutions to this challenging issue. देखो इसके ऊपर अभी, अ, स्टडी चालू है, अभी रिसर्च चालू है कि किस तरीके से इन डेब्रीज को कम किया जा सकता है, जो डेब्रीज है ऑलरेडी मौजूद उनको किस तरीके से डिस्ट्रॉय किया जा, जा सकता है, इन सभी के बारे में अभी भी डिस्कशन चालू है, रिसर्च ऑनगोइंग है। So hope for the future solution, future में कुछ सॉल्यूशन हमें मिल सके, जैसे कि anticipating solutions to mitigate space debris risk in the near future and striving for the advancement to the ensure safety of the future satellites and spacecraft, है ना। अब एडवांसमेंट करके या फिर जो फ्यूचर में लॉन्च होने वाले सैटेलाइट है उनको और ज्यादा सेफ बना के हम ये इंश्योर कर सकते हैं कि ये जो है ये सक्सेसफुली लॉन्च हो गए और जो डेब्रीज है वो कम हो जाएगी। बात समझ में आ रही है, यस और no? Okay, so moving to the next slide, last slide हमारी थी ये। देखो यहां पर अपना चैप्टर जो है वो खत्म होता है, है ना। और काफी डिटेल में हमने हर एक चीज को इसके अंदर डिस्कस किया है। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। लास्ट के तीन लेक्चर अगर आपने नहीं देखे तो उसको जाकर के एक बार देखिए, समझिए, और इस लेक्चर्स को अगर आपको लगता है कि हम कुछ ना कुछ वैल्यू प्रोवाइड करने में सक्सेस हो पा रहे हैं तो इस लेक्चर को अपने फ्रेंड्स के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आपकी एग्जाम अभी नजदीक आ चुकी है, है ना। थैंक यू सो मच। मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।